वो हसन के पीछे प्लेन में चढ़ी। उसकी सीट खिड़की की तरफ थी और हसन की उसके बराबर में। हसन ने आगे बढ़ते उसके लिए रास्ता छोड़ दिया। वो अपने चेहरे की नमी साफ करती घबराती हुई सीट पर बैठी। हसन उस पर तवज्जो नहीं देना चाहता, लेकिन वो प्रोफेशन से डॉक, एक डॉक्टर था। ईमान का बेवजह पसीना आना, उसकी बदलती रंगत और घबराहट उसे मुतवज्जह कर रही थी, जो उसकी तबीयत का खासा नहीं थी। वो किस चीज़ से खौफजदा थी उसके साथ इतनी दूर अकेले जाने पर? ज़हन से ख्याल गुजरा। नहीं, इस जैसी लड़की मुझसे कहाँ डरेगी। वो अगले लम्हे ही ख्याल झटक गया और उसके बराबर बैठा। क्या ये जहाज़ी सफ़र से खौफजदा है? दूसरा ख्याल गुजरा। नहीं, इतने तो सफ़र किए होंगे इसने जहाज़ में। वो ये ख्याल भी झटक गया इस बात से अनजान कि बचपन के बाद वो पहली बार जहाज़ में बैठी है, उससे पहले तो वो देखती भी नहीं थी। वो पूछना चाहता था उससे कि उसकी तबीयत ठीक है, लेकिन उसकी तेज़ी और बदजुबानी को याद करते हसन ने ये नेक ख्याल झटक दिया और उसकी तरफ से बेपरवाह होकर सुकून से बैठ गया। बेल्ट बांधने की हदायत हुई थी, प्लेन टेक ऑफ करने वाला था। ईमान की घबराहट मज़ीद बढ़ गई थी। हसन सीट बेल्ट बांधने लगा तो नज़र उस पर पड़ी जो घबराहट से अपना पाँव तेज़ी से हिला रही थी। ईमान के चेहरे पर नज़र पड़ी तो वो परेशान हुआ, उसका पूरा चेहरा पसीने से तर था। ईमान, तुम ठीक हो? वो इंसानियत के एहसास तले पूछ गया। मुझे नहीं जाना, मुझे वापस जाना है। वो खड़ी होती जल्दी जल्दी बोली, आंसू आंखों के किनारों पर ठहरे थे। ईमान बैठ जाओ, एक नज़र सब पर डालते वो नरमी से बोला। मुझे नहीं जाना, मुझे नीचे उतरना है, जैद भाई से मैं बात कर लूँगी। हसन उसे हैरानगी से देख रहा था। इस बार उसे ईमान पर गुस्सा नहीं आया था। वो बेवजह जिद नहीं कर रही थी, उसे देखकर मालूम हो रहा था कि उसकी तबीयत बिगड़ रही है। Ma'am, is there any problem? उसकी घबराई हालत पर एयर होस्टेस ने फिक्रमंदी से पूछा। इट्स ऑल राइट, पहली बार सफ़र कर रही हैं, इस वजह से घबराहट हो रही है, हसन ने खड़े होते जवाब दिया। इट्स ओके सर, आप लोग प्लीज़ बैठ जाइए और अपना सीट बेल्ट बांध लीजिए। हसन के असबात में सर हिलाने पर वो आगे बढ़ गई। ईमान बैठो, वो आपके सख्ती से बोला। क्यों बैठूं? तुम्हें मरने का शौक होगा, मुझे नहीं है, मुझे जाना है। वो जितना आसान समझ रही थी उतना आसान था नहीं। उसने जो सोचा था कि वो सफ़र कर लेगी, अब जहाज़ में बैठती हालत बुरी हो रही थी। कैसी बातें कर रही हो, हम क्यों मरेंगे? वो जितना हैरान होता कम था। ये फट जाएगा। वो जहाँ की छत की तरफ वो जहाज़ की छत की तरफ इशारा करते बोली। इस बार आंख से एक आंसू लड़क गया। वो हैरान उसे देखता रह गया। वो वाकई प्लेन में बैठने की वजह से खौफजदा थी और इतनी खौफजदा। एयर होस्टेस के फिर से कहने पर उसने ज़बरदस्ती ईमान को सीट पर बिठाकर बेल्ट बांधा और अपना भी। टेक ऑफ के बाद जब प्लेन टेढ़ा हुआ, वो सीट पर रखे हसन के हाथों को हसन के हाथ को हाथों में दबोच कर अपना सर अपने घुटनों में गिरा गई। ईमान सीधी होकर बैठो। ईमान को सीधा करते उसने अपने करीब किया और हाथ उसके गिर्द लपेट लिया। उस लम्हे उसे एहसास ये एहसास भी नहीं था कि ये निकाह ज़बरदस्ती का था और बंदूक के ज़ोर पर हुआ था। एहसास था तो सिर्फ ये कि वो उसके निकाह में है, तभी बिना किसी झिझक के उसे करीब किया था।
वरना अगर कोई दूसरी उस जगह होती तो वो ज़ुबानी हमदर्दी से ज़्यादा कुछ न करता। वो उसके हाथ को सख्ती से थामे आंखें बंद कर गई। उस मजबूत हसार ने उसका डर तो कम नहीं किया था, अलबत्ता ये एहसास दिलाया था कि वो अकेली नहीं, वो अपने दुश्मन अव्वल की बाहों के घेरे में उसी निकाह की हैसियत से थी जिसकी वो शदीद मुखालिफ थी। उसकी घबराहट कदरे कम हुई थी, चेहरे की रंगत भी अब बेहतर हो रही थी। वो आंखें बंद किए उसके सीने पर सर रखे हुए थी। हसन उसके सर को देख रहा था। उसका दिल एक लम्हे को किया कि उसको झटके से अलग करे। वो हमदर्दी के लायक नहीं थी। वो ठहर गया। वो उस जैसा खुदगर्ज हरगिज़ नहीं था। ये नरमी और हमदर्द तबीयत उसकी तरबियत और खून में शामिल थी। वो ऐसे ही सर पीछे टिकाकर आंखें मूंद गया। आधे घंटे बाद उसे ईमान की सांसें गहरी होती महसूस हुई। उसने उसके गिर्द से बाजू हटाते आहिस्तगी से उसे खुद से अलग किया और सीट पर टिका दिया। अलबत्ता सर वापस लुढ़क कर उसके कंधे पर गिरा था, जिसे वो नरमी से सही से टिका गया था। उसके बाद वो खुद भी आंखें मूंद गया। नींद तो कई दिनों से उसकी भी बर्बाद हो चुकी थी। जैद वापस घर आया। दिल पर एक तरह से बोझ भी पड़ा था और एक तरफ बोझ उतर भी गया था। लाउंज में दाखिल हुआ तो सवाए नूर के कोई नहीं था। वो कोई किताब के मुताले में मसरूफ़ थी। कितनी जमातें पढ़ी हैं तुमने? वो उसके सामने सोफे पर गिरते पाँव जूते समेत टेबल पर रख गया। बीएससी किया है, जवाब देकर नज़रें वापस किताब पर जमा ली। उसके नज़रअंदाज करने पर जैद उसे खामोशी से देखने लगा। उसकी अदाएं वाकई अपनी तरफ मुतवज्जे करती थीं। हम्म, मुझसे ज़्यादा पढ़ी हुई हो, वो पाँव हिलाते दोबारा मुखातिब हुआ। जवाबन वो खामोश रही। कौन से कॉलेज से पढ़ा है? अब के नूर ने नज़र उठाकर उसकी जांचती नज़रों में देखा। आप मुझसे तफ्तीश मत करें, आपका जो भी नुकसान हुआ उसके पीछे मैं नहीं हूँ। वो एक एक लफ्ज़ पर जोर देकर कहती वहाँ से उठ गई। दो कदम ही चली थी कि जैद उसके मुकाबिल आ खड़ा हुआ। मैंने कहा तुम्हें उठने को? गुस्से से पूछा। मैं आपकी मुलाजिम नहीं हूँ जो आपके हुक्म की मोहताज रहूँ। वो दो बदो बोली। मुलाजिम नहीं, बीवी तो हो, उसके कान की बाली को छेड़ते जिताया। पहले आप खुद इस हकीकत को कबूल कर लें, फिर बीवी कहिएगा। उसका अंदाज मजाक उड़ाता हुआ था। तुमने वो सब किया या नहीं किया, पर कसूर तुम्हारा ही है। तुम जब से आई हो मेरे काम ख़राब हो रहे हैं, मतलब तुम मेरे लिए मनहूस साबित हुई हो। ये बात उसने सरासर नूर को जलाने के लिए की थी और वो काफ़ी हद तक कामयाब भी हुआ था। आपकी तालीम वाकई कम है, वो सख्ती से उस पर तंज कर गई। जैद गहरा मुस्कुराया। तुम मुझे अपने सारे राज दे दो, उसके बाद मेरी रूह, जिस्म और जान में सब तुम्हें दे दूंगा। अचानक नूर के कंधों पर अपने दोनों हाथ रखकर वो संजीदगी से बोला। कौन से राज? मजबूत लहजे में पूछा। जैद सर झुकाए हंसा। ये मजबूत लहजे का राज, ये नडर नज़रों का राज, अपनी पुरअसरार मुस्कुराहट का राज, तुम खुद पूरी एक सरापाए राज हो। अपने राजों का अमीन मुझे बना लो, फिर सब कुछ तुम्हारा होगा, मैं भी। नूर के माथे से टिका माथा टिकाए।
वो आंखें मूंद गया। नूर उसकी बंद आंखों को देखने लगी। जब उसने अचानक आंखें खोली वो फ़ौरन नज़रें झुका गई। ना बताओ, कुछ राज राज ही रहे तो अच्छा होता है। नूर से दूर हट के सादा से अंदाज में कहा। नूर को उसकी बातें बात कम और धमकी ज़्यादा लगती थी। मुबीन और एमन कहाँ हैं? उसका रवैया यकदम तब्दील हुआ, बिल्कुल अजनबी। तय खाने में महर को लेकर गए हैं। ठीक है, तुम जा सकती हो। सिगरेट होंठों में दबाते वो वापस सोफे पर बैठ गया, साथ ही नूर को जाने का हुक्म भी दिया। नूर कुछ लम्हे उसे देखती रही, फिर वापस उसके सामने सोफे पर टांग पर टांग चढ़ाए बैठ गई। जैद ने सिगरेट होंठों से दूर करते उसे आईब्रो उचकाए देखा, वो उसकी बात भी नज़रअंदाज कर गई थी। लेकिन जैद के देखने की परवाह किए बगैर वो एक बार फिर किताब के मुताले में मसरूफ़ हो चुकी थी। उसकी हठ धर्मी पर जैद ने ज़ेरे लब मुस्कुराते सिगरेट वापस होंठों में दबाई। नूर के नाम के साथ भी अब जहांगीर लगता था तो फिर ये अंदाज तो फितरी थे। जहाज़ लैंड हो चुका था। वो पूरे सफ़र में एक बार रात से पहले उठी थी। तबीयत कदरे बेहतर थी और अब डर भी काफ़ी हद तक कम हो चुका था। खामोशी से खाना खाकर वो खुद से वापस हसन के कंधे पर सर टिकाकर सो गई थी। वो हैरान हुआ था पाकिस्तान से सिर्फ निकली थी और इतना बदल गई थी। फ्लाइट सुबह छः बजे कनाडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लैंड हुई। हसन ने उसे बाजू से झिंझोड़ते उठाया। हम पहुंच गए? खुशी से पूछा। हाँ, वो बैग उठाता मसरूफ़ अंदाज में बोला। शुक्र। वो शुक्र अदा करती हसन से पहले आगे बढ़ गई। उसके बैग का बोझ भी अपने ऊपर देखते उसे उस बोझ पर सख्त गुस्सा आया। एयरपोर्ट से बाहर आए तो वहां पहले से एक आदमी मिस्टर और मिसेस हसन फ्रॉम जैद का बोर्ड लिए खड़ा था। वो उस तरफ बढ़ने लगी जब हसन ने अचानक उसका हाथ पकड़ा। इधर नहीं, यहाँ, दूसरी तरफ इशारा करते कहा, जबकि ईमान तो उसके हाथ को देख रही थी, फिर झटके से हाथ खींचा। फ्री होने की ज़रूरत नहीं है। हसन का दिमाग उसकी बात पर पूरी तरह हिल गया। दिल किया एक जोरदार थप्पड़ मारे कि लट्टू की तरह घूम जाए। पूरे सफ़र में उससे बेताल की तरह चिमटी रही और अब तेवर ही बदल गए थे। कितना अच्छा होता अगर वो उस वक्त रहम ना खाता, उसे दूर कर देता, साथ उसे प्लेन के प्लेन क्रैशेस के किस्से सुनाता। खुद को दिल में कोसते उसने गहरी सांस ली। वो लड़की बेवकूफ़ थी, उसे तमाशा बनाने की आदत थी, पर वो ऐसा नहीं था। वहाँ मेरा दोस्त खड़ा है, हमें जाना है, दूसरी जानिब इशारा किया। और यहाँ मेरे भाई का भेजा हुआ ड्राइवर है, हमें वहाँ जाना है। हम तुम्हारे भाई के ड्राइवर के साथ नहीं जा रहे, मुझे तुम्हारे भाई की मदद नहीं दरकार, गुस्से से कहा। तो मत जाओ, तुम जाओ अपने दोस्त के साथ और मैं जाऊंगी अपने भाई के बंदे के साथ, सीने पर हाथ बांधने का बांधते फैसला सुनाया। ये तो बहुत अच्छी बात है, अल्लाह हाफिज़। ईमान का बैग ईमान के सामने करते वो अपना बैग लेकर अपने दोस्त की तरफ बढ़ गया। बेगैरत। हसन को गाली से नवाजती वो भी अपना बैग खींचती अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। सामान रखो, सामान की तरफ इशारा करते वो गाड़ी में बैठने लगी। एक्सक्यूज़ मी मैम, आपके शोहर कहाँ हैं? वो कोई भी था, उर्दू अच्छे से जानता था। ईमान को बैठते देखकर फ़ौरन सामने आ गया।
तुमसे मतलब अपने काम से काम रखो और हटो सामने से। ईमान गुस्से से नीची आवाज़ में गराई। सॉरी मैम, सर के ऑर्डर से बिना आपके शोहर के आपको नहीं पहचाना जाए। उसकी बात ईमान को पतंगे लगा गई। तुम्हारे सर की तो क्या मुसीबत है यार, वो ऐसा कैसे कर सकते हैं मेरे साथ? वो गुस्से से चिल्लाई ड्राइवर खामोश रहा, वो सबसे गहरी सांस लेती है, कहर बरसाती नज़र ड्राइवर पर डालकर मुड़ी। वहाँ अब हसन नहीं था, पीछे मुड़कर नज़रों ने तलाशा तो वो दूर एक पीली टैक्सी में बैठ रहा था। वो बैग खींचती उसकी तरफ़ भागी। सामान रख कर गाड़ी स्टार्ट ही हुई थी कि कोई टैक्सी का दरवाज़ा खोलकर अंदर बैठा। हसन ने चौंक कर देखा तो वो ईमान थी जिसकी सांस फूली हुई थी, जैसे भाग भाग कर आई हो। आगे ड्राइवर के बराबर हसन का दोस्त बैठा था और पीछे हसन। मेरा सामान रखो, ड्राइवर को हुक्म दिया। जवाबन उसने सवालिया नज़रों से हसन को देखा। तुम तो उसके साथ जा रही थी ना? सर्द लहजे में पूछा। तुम तो बेशरम हो, पर मैं नहीं हूँ जो शादी के बाद भी भाई के खर्चे पर पलूं। यहाँ भी अपनी नाक ऊँची रखती वो रुख मोड़ गई। हसन गुस्से से मुट्ठी भींच के आगे उसका दोस्त बैठा था और वो उसके सामने बदजुबानी कर रही थी। टैक्सी में बिल्कुल खामोशी थी, उसका दोस्त बिल्कुल खामोश हो गया था, उसे यकीन नहीं आ रहा था कि हसन ने शादी कर ली और बताया भी नहीं। डेढ़ घंटे बाद गाड़ी एक दो मंजिला अपार्टमेंट के आगे रुकी। माहौल काफ़ी पुरसकून और ठंडा था, वो बिना किसी के लिहाज के गाड़ी से उतर गई। बैग उठाए वो सब अपार्टमेंट की तरफ़ बढ़े। ईमान माहौल का जायजा ले रही थी जो काफ़ी हद तक पुरसकून हो रहा था और हसन शर्मिंदा सा सर झुकाए हुए था। पहले शादी की शर्मिंदगी, उसके बाद ईमान की बदतमीजी की। उसके दोस्त ने खामोशी से दरवाज़ा खोला, वो लोग अंदर दाखिल हो गए। ईमान भी पीछे ही दाखिल हुई। अपार्टमेंट देखते उसके मुँह से वाव निकला। वो अपार्टमेंट फर्निश था, वो दिलचस्पी से जायजा लेने लगी। छोटा मगर खूबसूरत अमेरिकन किचन, मुख्तसर लाउंज जिसमें एक डाइनिंग टेबल और एक थ्री सीटर सोफ़ा सेट था। सोफे के सामने कांच का टेबल और उसे ऊपर खूबसूरत कांच का वास। सामने दरमियाने साइज़ की एलईडी, पूरे घर में रंग भी स्किन हुआ था। वो भी देखते कमरे में आई, दरमियान में डबल बेड, दोनों साइड टेबल पर लैंप और एक कोने में एक कुर्सी के साथ लकड़ी की टेबल, अलमारी में नस्ब शीशा शीशा ही ड्रेसिंग टेबल था। बेड के सामने दीवार के ऊपरी हिस्से पर एसी नस्ब था। कमरे से मुंसलिक एक और दरवाज़ा अटैच बाथरूम का था। कमरा बहुत ज़्यादा था, पर उसे पसंद आया था, वो फैसला कर चुकी थी ये कमरा उसका होगा। फिर उसने सोच के पहले एक बार दूसरा कमरा भी देख ले, मुमकिन था कि वो ज़्यादा प्यारा होता और इरादा बांधती बाहर निकली जब ठटकी। दूसरा कमरा कहाँ है? हसन को देखते हैरत से पूछा, जबकि अपने दोस्त कासिम से बात करता हसन दांत पीस कर रह गया। वो हर किसी के सामने उसकी ज़ात का नमूना ही बनाने वाली थी। हसन ने कासिम से नज़रें चुराई जो उसे बेयकीनी से देख रहा था।
बताओ दूसरा कमरा नहीं है? अब कि वो उनके करीब आई। नहीं। हसन कुछ बोलने से पहले कासिम बोल गया, ये यहाँ नहीं रहेगा? हसन की तरफ इशारा करते कासिम से पूछा, क्योंकि हसन से जवाब नहीं मिल रहा था। वो तो उसके अंदाजे मुखातिब और अंदाजे गुफ्तगू पर ही अपने दोस्त से नज़रें नहीं मिला पा रहा था। ये भी यहीं रहेगा? कासिम ने हिचकिचाते हुए कहा, उसे कुछ बहुत गलत लग रहा था। ला ईमान, ये बातें हम बाद में डिस्कस करेंगे। दांत पीसते उसकी बात काटी। डिस्कस विस्कस कुछ नहीं, वो कमरा मैं ले रही हूँ बस। वो कहकर निकल गई। हसन ने नज़र उठाकर कासिम को देखा जो सीने पर हाथ बांधे उसे घूर रहा था। कौन है ये? मशकूक लहजे में पूछा। बीवी है, हसन ने सर नज़रें फेरते जवाब दिया। सच कह रहे हो? उसके दोबारा पूछने पर हसन उसे घूरने लगा। सच बताओ, गर्लफ्रेंड वगैरह तो नहीं है? उसने हसन की घूरी को नज़रअंदाज करते पूछा। दिमाग दुरुस्त है, मैं तुम्हें ऐसा लगता हूँ? गुस्से से पूछा। अगर बीवी है तो अलग अलग कमरे क्यों चाहिए? उसकी तफ्तीश जारी थी। क्योंकि क्योंकि हमारी लड़ाई हुई है, वो मुझसे नाराज़ है। मैंने उसके भाई को बुरा भला कह दिया था। वो सर झटकते बोला। अब वो न जाने कहाँ कहाँ वो उसे शर्मिंदा करवाने वाली थी। क्योंकि ये बेवकूफ़ी बेवकूफ़ बीवी से बहस में उसके माँ बाप बहन भाइयों को दरमियान में लाकर बुरा भला कहना गैर अखलाकी है। वो हसन के अच्छे मुस्तकबिल की फ़िक्र करते उसे समझाने लगा। हसन मुस्कुराया और ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ एक सवाल पूछा, जैद जहांगीर को जानते हो? कंधे पर हाथ रखते तजस्सुस से पूछा। वही कमीना ड्रग स्मगलर? हकारत से पूछा। श्श, आराम से, उसी की बहन है। कासिम ने बेख्तियार दोनों हाथ मुंह पर रखते फौरन पलट कर देखा, कहीं उसने सुना तो नहीं। क्या हुआ, निकल गई हवा? हसन हंसा। अबे जा, मेरी जूती डरती है ऐसे गली के गुंडों से। दरवाजे की तरफ देखते न डर पने से कहा, लेकिन आवाज़ इतनी थी कि सिर्फ हसन को सुनाई दे। हम्म, देख रहा है वो, अब जाकर खाने का इंतज़ाम करो। हसन अपना बैग लेकर कमरे में चला गया। पीछे कासिम हैरान सा ये सोचते बाहर निकल गया कि हसन ने चुनी तो चुनी, एक नामवर गुंडे की बहन चुनी। हसन कमरे में आया तो वो कमरे में नहीं थी। कमरे से मुंसलिक बाथरूम से पानी की आवाज़ आ रही थी। वो अपना बैग एक कोने में रखकर बेड पर लेट गया। फिर कुछ देर ईमान के निकलने का इंतज़ार करता रहा। जब बीस मिनट के बाद इंतज़ार के बाद भी वो ना निकली तो वो कमरे से बाहर निकल गया। रुखसत कर दिया आज उसे, बिल्कुल ऐसे लड़के के साथ जैसा आप होते तो उसके लिए पसंद करते। ऐसे मत देखें, मैंने ज़बरदस्ती नहीं की। कुछ वक्त में जब दोनों एक दूसरे को समझने लगेंगे तो ज़िंदगी अच्छी हो जाएगी। वो माँ बाप की तस्वीर हाथ में पकड़े काफ़ी दिन बाद उनसे बात कर रहा था। उसकी अम्मी को मनाना भी अब मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन मैं फ़िलहाल ऐसा इरादा नहीं रखता। पहले ईमान एक बार सेट हो जाए और वो दोनों एक दूसरे को कबूल कर लें, उसके बाद ताकि मसला ना हो। वजाहत देते वो आंखें बंद कर गया।
ये सब छोड़ दो जैद, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो? उसे कानों में अपनी माँ की आवाज़ सुनाई थी। यही डर तो था मामा, इसीलिए मैं ईमान को दूर कर दिया। वो आसूदगी से मुस्कुराया और नूर को करीब कर लिया। जहांगीर की तंजिया आवाज़ सुनते उसने फ़ौरन आंखें खोली। ये तो वो फरामोशी कर गया था कि वो एक साथ को खुद से दूर करके एक को करीब कर गया था। क्या हुआ? इतनी सफाकियत तो मेरे खून में नहीं थी जैद, अपनी बहन को महफूज करके एक मासूम को दबा। वो फिर से बोले, जैद बिल्कुल खामोश हो गया। हाँ, सफाक हो गया था। मैं आप दोनों से बाद में बात करूंगा। जैद ने तस्वीर वापस दराज में रख दी और कमरे से बाहर निकल गया। घर को खाली देकर वो घर की बैक साइड पर आई। ना उसे महर दिखाई दे रही थी, ना ऐमन। मुबीन कल रात से ही दूसरे शहर में जैद के किसी ज़रूरी काम से गया था। एक बात उसे काफ़ी हैरान करती थी कि पूरे घर में जैद के सिर्फ दो ही बंदे अंदर रहते थे। उसके अलावा उसने कभी जैद को किसी तीसरे से बात करते नहीं देखा था। एक मुबीन और दूसरी नूर, और अब तीसरी महर थी। वो बैक साइड पर आई तो महर और एमन वहीं थे। बहुत सारा अजीबो गरीब सामान रखा था जिसमें औजार भी थे। वो एक चीज़ का तेज़ी से इस्तेमाल करते महर जो दिखा रही थी, पिछले तीन चार दिनों से महर की ट्रेनिंग शुरू थी। वो अब तक एक भी ट्रेनिंग का हिस्सा नहीं बनी थी क्योंकि ये ट्रेनिंग अब तक तहखाने में हो रही थी। वो ये देखकर शदीद हैरान हुई थी कि एमन एक एक औजार को बहुत फुर्ती और सफाई से चला रही थी। उसके हाथों की स्पीड और अंदाज़ प्रोफेशनल था, जबकि वो तो एमन को एक अनाड़ी समझती थी जो उस दिन उसकी तकलीफ पर काम गई थी। वो खामोशी से दूर खड़ी उसे देखने लगी। एमन की नज़र उस पर पड़ी तो उसने मुस्कुराहट उछाली और वापस महर की तरफ मुतवज्जे हो गई। नूर उसके पास आ गई। तुम्हें ये सब किसने सिखाया? वो काफ़ी देर उसे देखने के बाद पूछ गई। जापान से ट्रेंड होकर आई हूँ। किसी भी तरह की फाइटिंग में यहाँ के गार्ड जैसे दस गार्ड्स को एक साथ फारिग कर सकती हूँ। वो मुस्कुराते हुए आम से लहजे में बोली। साथ साथ महर जो बहुत कुछ बता रही थी, जो महर बगौर से सुन रही थी। वो ज़्यादातर बिल्कुल खामोश रहती थी, सिर्फ देखती और सुनती थी। ऐसा लगता था जैसे आंख और कान के अलावा उसके पास मुंह नहीं था जिससे वो बोलती। कुछ पूछना चाहती हो? नूर की नज़रें खुद पर महसूस करते वो सरसरी सा देखते पूछने लगी। अगर ऐसा था तो तुमने मुझसे उस दिन मार क्यों खाई? तुम डर क्यों गई थी मुझ पर तशद्दुद देखकर? वो संजीदगी से पूछने लगी। लहजे में नागवारी वाज़ेह थी। जैद सर का हुक्म था कि तुम्हारे सामने अनाड़ी बन के रहा जाए ताकि तुम अपना आप जाहिर करो। वो कंधे उचका गई। नूर के जिस्म में सर्द गुस्से की लहर दौड़ गई। इसके अलावा और क्या करने का हुक्म दिया था तुम्हारे सर ने? उसके अंदाज पर एमन चौंकी, फिर मुस्कुराहट छुपाने को रुख मोड़ गई। उसका अंदाज बीवियों वाला था। ऊपर सिक्योरिटी रूम खुला रखने का हुक्म दिया था। नूर चौंकी, क्यों?
क्योंकि तुम वहाँ से हमारी गैर मौजूदगी में सबूत इकट्ठा करके वहाँ से निकलने की कोशिश करो और वहीं तुम्हारा काम तमाम कर दिया जाए। मुस्कुराहट अब भी एमन के चेहरे पर थी, जबकि नूर का मुँह खुला था। ये पकड़ो और इसे उंगली में ऐसे घुमाओ। एमन ने एक लकड़ी का औज़ार महर को थमाया और उसे घुमाने का कहने लगी। वो एक छोटा सा औज़ार था जो जेब में भी रखा जा सकता था, जिससे चाकू से हमला किया जाने पर बचा जा सकता था। और अगर मैं भाग जाती तो? नूर ने चुपते लहजे में पूछा। नामुमकिन, बज़ाहिर तुम्हें ऐसा लगा होगा कि सब जैद सर के जेल जाने पर बौखला गए और गलतियाँ करें, ऐसा नहीं था। उस वक्त तुम पर कड़ी निगरानी थी, तुम्हारे एक गलत कदम देखते मार देने का हुक्म था। नूर गमो गुस्से से उसे घूरने लगी। जैद ने उससे निकाह किया था और निकाह के बाद इतनी सफाक फैसले। तो फिर अब तुम ये सब बता रही हो, इसकी खबर है तुम्हारे सर को? नूर ने इस्तेज़ाइया का होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट, उसे लगा अब अमन की मुस्कुराहट की जगह खौफ छा जाएगा। चेहरे पर वो उसे सारे राज बता चुकी थी, पर उसकी सोच के बरक्स एमन की मुस्कुराहट गहरी हुई। ये भी जैद सर का सुबह मिला हुक्म है कि तुम्हें सब बता दूँ। वो हंसने लगी, जबकि नूर बेतासुर सपाट चेहरा लिए पलट गई। वो बेवकूफ़ थी, कैसे उस शख्स ने उसके साथ गेम खेला, अब भी न जाने कौन कौन सी गेम खेल रहा था। पहले जालमाना फैसले किए और अब बता भी रहा था। वो कुछ के दरवाजे से वापस अंदर चली गई। लाउंज में ही उसे फ़ोन पर बात करते जैद टहलता नज़र आया। स्याह रंग के ट्राउज़र में स्याह रंग की ही बुनियान पहने बाल खुले कंधों पर बिखरे हुए थे। वो नज़रअंदाज किए उसके सामने से गुजरने लगी जब उसके आगे हाथ करके जैद ने उसे रोक दिया। नूर पहले उसके हाथ को देखते फिर उसे देखने लगी। वो उसके आगे हाथ रखकर फ़ोन पर मसरूफ़ था। कहाँ गई थी? फ़ोन काटते मसरूफ़ हाथ आगे से हटाते वो खुद उसके रूबरू खड़ा हो गया। बैक साइड पर जहाँ मोहर की ट्रेनिंग हो रही है, वो हाथ जिताकर बोली, एमन से मुलाकात हो गई तुम्हारी? मुस्कुराहट छुपाते पूछा। हाँ बहुत अच्छे से, सपाट लहजे में जिताया। कल से तुम भी ट्रेनिंग लोगी एमन से, उसके चेहरे को बगौर देखते हुक्म दिया। क्यों? माथे पर बल डाले पूछा। ताकि अगर कोई मुश्किल वक्त आए तो गमले पर गमला रखने में ही शहीद ना हो जाओ। वो उसका मज़ाक उड़ा रहा था। मैं कोई ट्रेनिंग नहीं लूँगी क्योंकि मैं आपकी टीम में काम नहीं करूँगी, वो दो टोक हतमी लहजे में बोली। जैद गहरा मुस्कुराया। तुम्हें क्या ज़रूरत करने की, शोहर कर तो रहा है, लेकिन जैद जहांगीर की बीवी को इतना आना चाहिए कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो अपनी हिफाजत कर सके। उसके लहजे में फ़िक्र साफ महसूस हो रही थी। नूर के होंठ यकदम मुस्कुराहट में ढले। फ़िक्र हो रही है मेरी भी?
लगाने का मकसद ईमान का हौसला देना था। जैद खामोशी से उसकी मुस्कुराहट देखता रहा। उसके होंठों के साथ उसकी आंखें भी मुस्कुरा रही थी। मोहब्बत तो नहीं होगी? शोखी से पूछा। मोहब्बत सिर्फ मुझे ईमान जहांगीर से है, उसने जिताया, जबकि दिल ने चोरी से शिकायत की थी कि इतना झूठ तो ना बोलो। ज़ुबान आंखों का साथ नहीं दे रही। जैद जहांगीर का जुमला उसे लौटाते वो मुतबस्सम लहजे में बोली, मोहब्बत आपकी नज़रों में मैं देख सकती हूँ, लेकिन। वो कहते कहते रुकी। लेकिन? खामोशी तवील होने पर जैद ने पूछा। लेकिन एतबार नहीं है। लहजे में दुख था। क्या एतबार नहीं कर सकते? उम्मीद से पूछा। बर्बाद करना चाहती हो मुझे? इस्तेज़ाइया पूछा। कभी कभी बर्बादी आबादी से ज़्यादा पुरसकून होती है। जैद की आंखों में देखती वो यकीन से बोली। अलबत्ता जैद की बात की नफ़ी उसने नहीं की थी। सुकून की आदत नहीं मुझे। तलखी से मुस्कुराते नूर के बालों को छेड़ा। तलब तो है। उसके सवाल पर जैद के हाथों की हरकत थमी थी। वो खामोशी से नूर को देखे गया। वो एक बार फिर उसे लाजवाब कर गई थी। लाजिम नहीं हर तलब पूरी की जाए और ये नज़रें पढ़ना छोड़ दो, क्योंकि मैं तुम्हारी तरह आंखें बंद नहीं कर सकता। तंज का तीर छोड़ते वो उसके तासुरात देखने लगा, लेकिन ये देखकर वो हंसा कि वो जैद की आंखें पढ़ लेने के डर से फिर से नज़रें झुका गई थी। नज़रें उठाकर झुकाना गज़ब ढा गया। उसके करीब झुकते सरगोशी नुमा कहते वो उसके सामने से गुजर गया। वो शश्तर सी फ़ौरन पलटकर उसको देखने लगी, फिर गहरा मुस्कुराई और अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। हसन का दिन दोपहर के बाद से घर से बाहर गुजरा था, जबकि ईमान ने मोबाइल में मसरूफ़ होकर गुजारा था। रात को हसन खाना साथ लेकर आया था। रात के खाने के बाद ईमान बेड पर बैठ गई और हसन बेड के सीधी तरफ फर्श पर बिस्तर बिछाने लगा। ईमान हंसी रोकती उसे देखने लगी। बहुत अच्छा फैसला किया डॉक्टर के अपना बिस्तर फर्श पर बिठा लिया। बिला वजह बेड पर सोने की जिद में मेरा वक्त बर्बाद नहीं किया। वो चुप नहीं रह सकी। हसन ने एक नज़र उसे देखा और फिर मुस्कुराया। ईमान चौंकी। क्या बात है, यहाँ आकर बहुत ज़्यादा मीठे बन रहे हो? जांचती नज़रों से देखते आईब्रो उचकाई। मेरी भोली बड़ागम बेगम, ये बिस्तर मेरा नहीं तुम्हारा है। रात को डर ना जाओ इसलिए बाहर की जगह नीचे बिछा दिया। आज मैंने बिछाया, अब इतने बड़े भाई की बहन को ये छोटा काम नहीं कैसे आता होगा। आज देख लिया, कल से तुम खुद बिछाओगी। हाथ झाड़ते खड़े होते मुस्कुरा कर कहा, क्या बकवास है ये, मैं नीचे क्यों सोऊंगी? तुम सोगे। वो गुस्से से बोली। मैं ही सोऊंगा क्योंकि इस घर का किराया और खर्चा मैं उठा रहा हूँ, तुम्हारा भाई नहीं। चलो शाबाश, उतरो मेरे बेड से। उंगली से इशारा करते नीचे उतरने का कहा। तुम तुम मुझे ताना दे रहे हो गलीज डॉक्टर। वो गराई, अलबत्ता बेड से उतरने की गलती नहीं की थी। हाँ दे रहा हूँ तो, वो भी सुकून से बोला। तो तो तुम शर्म से डूब मरो, बीवी को खर्चे का ताना दे दो, तुम्हारे रिज़्क में बरकत नहीं होगी। वो गुस्से से चिताने लगी। ओ हाँ, एक कप चाय बना दो, सर में दर्द हो रहा है।
बेड के किनारे बैठते सर मसलते कहा, नौकर नहीं हो तुम्हारी खुद बनाओ, फ़ौरन जवाब दिया। बीवी हो मेरी, मेरा फ़र्ज़, मेरा काम फ़र्ज़ है तुम पर, वो संजीदगी से बोला। दिमाग ठीक है डॉक्टर या इलाज की ज़रूरत है? मैं इस शादी को नहीं मानती जो ये फजूल काम लग रहे हो। खुद करो। तिनक कर जवाब दिया। चलो शाबाश, अब उतरो बेड से, यही याद दिलाना था मुझे, शराफत से उतरो। ईमान मुँह खोले उसे देखने लगी, वो बहुत चालाक था, उसके भाई को कहाँ से शरीफ लगा। तुम ऐसा नहीं कर सकते मेरे साथ, मैं नीचे नहीं सो सकती, मेरी कमर दुखेगी। वो बेड पर मजीद फैल के बैठ गई। मैं ऐसा कर सकता हूँ क्योंकि इसका खर्चा मैं उठा रहा हूँ तो मेरी मर्ज़ी, तुम्हें साथ रहने की जगह दे रहा हूँ, यही एहसान मानो और फ़ौरन नीचे उतरो। अगर नीचे नहीं सोया जाता और गर्मी बर्दाश्त कर सकती हो तो बाहर सोफ़ा पड़ा है, वहाँ सो जाओ। ईमान गुस्से से उसे घूरने लगी, जैद ने कहाँ लाकर उससे उसके हाथ बांधे थे। मैं जैद भाई से तुम्हारी शिकायत करूँगी। आखिरी हरबा आजमाया, वो मुस्कुराया। शौक से करो। इतना अंदाज़ा तो उसे भी था कि जैद की तरफ़ से इनकार के बाद ही वो उसके साथ टैक्सी में आई थी, वरना कभी ना आती। और जैद ने खुद भी तो कहा था कि वो समझौता करेगी। अल्लाह करे तुम्हारी कमर टूट जाए। बदुआ देती वो बेड से नीचे उतर गई। कल ही अपने अकाउंट से पैसे निकलवा कर वो दूसरा अपार्टमेंट लेने का इरादा रखती थी, वरना जितने ताने वो उसे देता वो उसका कत्ल करने पर मजबूर हो जाती। हसन जानबूझकर गुनगुनाता बेड पर लेट गया, साथ एसी भी ऑन कर दिया। मैं एसी में नहीं सो सकती, बंद करो इसे, वैसे भी बहुत सर्दी हो रही है। जानबूझकर उसे तंग करने की गर्ज से एक और नुक्ता निकाला। बार बार जिताना पड़ेगा कि पैसे मैं भर रहा हूँ, तुम्हारा भाई नहीं, इसलिए हुक्म तुम नहीं चला सकती। वो रहा दरवाज़ा, गर्मी लग रही है तो कमरे से बाहर निकलो। बेड पर लेटे लेटे ही जवाब दिया, गुस्से और जिल्लत के एहसास से उसकी आँखें नम होने लगीं। अल्लाह करे तुम्हारी टांग टूट जाए और कमर भी, सारी उम्र फर्श पर पड़े रहो। आँसू साफ़ करती वो बुड़बुड़ाई, तेज बोलना बेकार था, कहीं अपने पैसे भरने के नशे में लिच्चड़ डॉक्टर घर से ना निकाल दे, बस सुबह तक की बात थी। आवाज़ें बंद करो, खामोशी से नहीं सो सकती तो बाहर निकल जाओ। अंधेरे कमरे में हसन की आवाज़ गूंजी, वो मुश्किल से जब्त कर गई। सुबह उसकी आँख खुली तो हल्की हल्की आँखें खोलकर कंफर्टर से मुँह बाहर निकाला, गायब दिमागी से वो कमरे को देखने लगी। आँखें पूरी वाह हुई तो पता चला कि ज़मीन पर सोई थी। सर झटकते आँखें वापस बंद करके सोना चाहा, लेकिन नींद पूरी हो चुकी थी, इसलिए अंगड़ाई लेती बैठी ही थी कि ऐसा महसूस हुआ जैसे कमर टेढ़ी हो गई हो। वो चौंकी, झटके से अपनी कमर को छुआ, बज़ाहिर तो ठीक लग रही थी, वो थोड़ी टेढ़ी हुई तो दर्द का एहसास हुआ। जब भी बोलते हैं बददुआएँ सोच समझ कर देनी चाहिए, पलट कर अपने ऊपर ही आती हैं। जस्ट इमेजिन, सैद जहांगीर की बहन झुकी कमर यानी कुबड़ी।
कमरे में दाखिल होता हसन उसे कमर पकड़ते देखकर अफसोस से कहता बेड पर बैठा, उसको माजूर तसव्वुर करके हंसा। ईमान एक हाथ कमर पर गुस्से से घूरने लगी। अपनी शक्ल दिखाने के साथ वो अपनी बातों से भी उसकी सुबह ख़राब कर चुका था। तुम? मैंने कहा था भाई से कि तुम एक खटिया पे ही सो लुच्चे हो और तुम्हारी बदतहजीबी की इंतहा ये है कि तुमने मुझे नीचे सुलाया फर्श पर। कमर पर हाथ रखे वो खड़ी हुई गुस्से से बिस्तर को लात मारते कहा। हसन खामोशी से मुस्कुराहट होंठों पर सजाए देखता रहा। और सुलाया भी किसे? अपनी बीवी को। इस्लाम में बराबर के हकूक हासिल हैं। क्या शक्ल दिखाओगे अल्लाह को अगर बीवी के साथ ऐसा घिनौना जानवर जैसा सलूक करोगे? गुस्से से गराती वो हसन की तरफ बढ़ी जो उसके अचानक लेक्चर पर आईब्रो उचका कर देखने लगा। अलबत्ता होंठों पर मुस्कुराहट अब भी कायम थी। ओहो, मुझे माफ़ कर दो ईमान, मुझे वाकई ऐसा नहीं करना चाहिए था, वो यकदम शर्मिंदगी से बोला। जो बीवियों के साथ जानवरों सा सलूक करते हैं वो जहन्नुम की आग में जलते हैं। हसन को शर्मिंदा होते वो मजीद बोली। उसको ज़्यादा दीनी तालीमात हासिल नहीं थी, लेकिन क्लास और लेक्चर के दौरान ये टॉपिक भी उसने पढ़ा था, इसलिए जो समझ आया और जो याद पड़ता बोल दिया। नहीं प्लीज़, तुम अल्लाह ताला से बोलो मुझे जहन्नुम में न डालें। देखो मेरी गलती है, मैंने रात तुम्हें फर्श पर सुलाया, मैं अजाला करूँगा। यासीद से कहते मासूमियत से आंखें झुकाई। ईमान ने फतेहमंदी से गर्दन अकड़ाकर मुस्कुराहट छुपाई और संजीदगी से उसे देखने लगी। कैसे करोगे अजाला? सीने पर हाथ बांधते पूछा। मैं एक डॉक्टर हूँ, सबका इलाज करता हूँ तो अपनी बीवी की कमर का इलाज भी कर सकता हूँ। बस एक मिनट। वो खुशी से कहता ईमान के कुछ भी बोलने से पहले कमरे से बाहर भागा। दो सेकंड बाद ही वो बाहर आया तो हाथ में हथौड़ी थी। ईमान का मुंह हैरत से खुल गया। वो बेयकीनी से हसन को देखने लगी। ये क्या कर रहे हो? एक कदम पीछे लेते उसने फैली आंखों से हसन को देखा जो नरमी से मुस्कुराता उसे ही देख रहा था। तुम्हारा इलाज बीवी। मुस्कुरा कर ईमान की तरफ कदम बढ़ाए। मुझे नहीं करवाना। गुस्से से कदम पीछे लेते थूक निकला। लेकिन मुझे जहन्नुम में नहीं जाना, मुझे अजाला करना है। हथौड़ी उठाते मासूमियत से कहा। चेहरे पर गैर मामूली संजीदगी थी। तुम तुम जन्नती ही हो, मैं मजाक कर रही थी। मुस्तकिल पीछे कदम लेते उसके माथे पर पसीना नमूदार हुआ। हसन की मुस्कुराहट सिमटी। नहीं, मुझे तुम्हारा इलाज करना है, बस दो सक तीन बार यह हथौड़ी पूरी ताकत से तुम्हारी रीढ़ की हड्डी पर मारूंगा और फिर ना रहेगी कमर, ना रहेगा कमर का दर्द। पुरअसरारियत से कहते वो मुस्कुराया। तुम तुम पागल हो गए हो, मुझे तो पहले ही शक था तुम नफ्सियाती हो। देखो ऐसा मत करो। गुस्सा कहीं दूर जा सोया था, चेहरे की हवाइयाँ उड़ी थी, लहजे में खौफ और आजिज़ी ही आजिज़ी थी। अच्छा मैं पागल हूँ तो फिर पागल तो कुछ भी कर सकता है। हसन की मुस्कुराहट गहरी हुई। ईमान ने बेबसी से कमरे में नज़र दौड़ाई। बाथरूम और बाहर दोनों का दरवाज़ा हसन के पीछे थे। भागने का कोई रास्ता नहीं था, ना ही उसके करीब कोई ऐसी चीज़ थी जिससे वो अपनी हिफाजत कर सकती।
नहीं, तुम बिल्कुल पागल नहीं हो, मैं पागल हूँ। बेबसी से कहा। फिर से कहो कौन पागल है? आंखें फाड़े वो पागलों की तरह बोला। ईमान की खौफ से आंखें नम हो गई। हसन का ये रूप उसे वाकई बुरी तरह खौफजदा कर रहा था। ये जुल्म वो अपने भाई का कभी माफ़ नहीं करने वाली थी जिसने उस साइको के सुपुर्द किया था उसे। मैं पागल हूँ, मैं हूँ पागल। जब बर्दाश्त नहीं हुआ तो वो रोती हुई बुलंद आवाज़ में बोली, तो फिर पागलों को तो मारना चाहिए ना, वरना वो दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं। दोबारा चेहरे पर मासूमियत सजाए पूछा, मेरा भाई तुम्हें जान से मार देगा डॉक्टर, मेरे करीब आए तो वो तुम्हारे टुकड़े कर देगा। हसन के हाथ में उठी हथौड़ी को देखती आखिरी कोशिश की। अब तक जितनी फिल्म में वो ऐसे जानलेवा सीन देखती आई थी वो सब ज़हन में घूम गए। उसे अपनी बेदर्दी से कटी पटी लाश नजर आने लगी। कोई बात नहीं, मैं जन्नत में चला जाऊंगा फिर, वो बच्चों की तरह कहता आगे बढ़ा और ईमान जो मौका दिए बगैर बेड पर धिक्का दिया। ईमान ने संभलते जैसे ही नज़र ऊपर उठाई, मुंह से बेख्तियार जोरदार चीख निकली। उसने बिना कुछ सोचे साइड पर रखा तकिया हसन पर रखते उसे जोर से पीछे धिक्का दिया और वहां से भागी। जो दरवाज़ा करीब पड़ा उसमें घुस गई। अंदर आने के बाद इल्म हुआ वो बाथरूम में है, पर वापस बाहर निकलना जानलेवा हो सकता था, इसलिए अंदर से दरवाज़ा लॉक कर लिया। वो बुरी तरह कांप रही थी, उसका जिस्म खौफ से हलकोरे ले रहा था। यकदम वो दरवाजे से पुष्टिकाती फूट फूट कर रो दी। कमरे में नीचे गिरा हसन खड़ा हुआ, हथौड़ी नीचे फेंकते जोर से कहका लगाया, क्या हुआ जैद जहांगीर की बहन ईमान जहांगीर वैसे तो बड़ा बुड़बुड़ करती है, अब इतने से मजाक से डर गई। हंसते हंसते दौरा होते वो बेड पर गिर गया। उस लड़की और उसके भाई ने उसे बहुत ज़्यादा परेशान किया था और अब उसकी बारी थी। जबकि बाथरूम में खड़ी ईमान अब भी रो रही थी, जिस्म हल्का हल्का कांप रहा था और धड़कन कानों में सुनाई दे रही थी। क्या हुआ मिस जहांगीर, बस इतनी हवा भरी थी जहांगीर नामी गुब्बारे में? उसने हंसते हुए हाँक लगाई। ईमान ने रोते हुए दरवाजे को देखा। उस वक्त उसका दिल सिर्फ रोने का चाह रहा था। अब उसका मजाक समझ आ जाने के बावजूद दिल की धड़कन काबू में नहीं आ रही थी, ना ही जिस्म की कपकपाहट सही हो रही थी। वही रोते हुए बैठ गई। ईमान। पाँच मिनट बाद भी जब अंदर से कोई जवाब हासिल नहीं हुआ तो वो सीधा होते बैठा। हंसी को ब्रेक लगी। दरवाजे के करीब जाकर पुकारा, ईमान दरवाज़ा खोलो। उसे अचानक परेशानी होने लगी। अंदर बैठी ईमान का डर कुछ कम हुआ तो गुस्से का पारा चढ़ने लगा। वो गुस्से से फूलती सांसों से दरवाजे को घूरने लगी। ईमान मजाक था वो सब, दरवाज़ा खोलो। हसन ने फिर दरवाज़ा खटखटाया। ईमान चेहरा साफ करती खड़ी हुई, आंखें सुर्ख हो रही थी जबकि धड़कन अब भी मामूल से हटके थी। गुस्से से खड़े होते वो बाथरूम में कोई चीज़ तलाश करने लगी जिससे हसन की जान ले सके। उसकी नज़र वॉश बेसिन पर रखे रेजर पर पड़ी। उसने रेजर उठाकर उसको एक नज़र देखा, वो फिक्स नहीं था। थोड़ी सी कोशिश के बाद वो अंदर से ब्लेड निकालने में कामयाब हो गई। ब्लेड हाथों में पकड़ा, उसने गुस्से से दरवाज़ा खोला। हसन जो वापस हाथ उठाए दस्तक देने लगा था, ठहरा। नज़र ईमान के चेहरे पर पड़ी। आंखों के साथ चेहरा भी सुर्ख हो रहा था या शायद गुस्से की शिद्दत से दहक रहा था।
मजाक था ईमान, पर मैं मजाक नहीं करूँगी। हसन की बात काटते वो हसन पर झपट कर हमला आवर हुई और ब्लेड मारना चाहा। हसन बर वक्त पीछे हुआ और हैरत से गंग ईमान को देखते भागा। रुको, मैं तुम्हारा कत्ल करूंगी आज, वो गुस्से से भराई आवाज़ में कहती उसके पीछे भागी। ईमान, ये मजाक नहीं, मैं वाकई मर जाऊंगा। बेड के दूसरी तरफ जाते वो समझाने लगा। मैं तुम्हें मारने के लिए ही ये कर रही हूँ। वो गराई और उस चूहे बिल्ली के खेल से तंग होकर बेड पर चढ़कर हसन को समझने का मौका दिए बगैर उस तक पहुंच गई। ब्लेड वाला हाथ हसन तक पहुंचा ही था कि उसने सख्ती से थाम लिया। पागल हो गई हो क्या? मजाक था ईमान वो सब, हसन ने अब के थोड़ा सख्ती से कहा। पर मैं वाकई मार दूंगी तुम्हें, तुम्हारा मजाक मेरी जान ले जाता, मैं मर जाती, मुझे हार्ट अटैक होने वाला था। उसकी आंखें फिर से बरसने लगी थी। उसके आंसू देखते हसन को अपनी वाहियात मजाक पर अफसोस होने लगा था। उसके दिमाग में वो सब अचानक आया था जिस पर वो बिना सोचे समझे अमल कर गया था। ईमान के हाथ से ब्लेड छीनने की कोशिश में वो नाकाम हो रहा था। उसका गुस्सा बहुत ज़्यादा हैवी था। हसन ने उसके हाथ को वैसे ही सख्ती से पकड़े उसे ज़बरदस्ती सीने से लगा लिया। सॉरी, मेरी गलती थी ईमान, सॉरी। उस मचलती और को ज़बरदस्ती थामते वो जल्दी जल्दी बोला। सॉरी बोल रहा हूँ ना ईमान, मुझे वाकई नहीं पता था तुम इतना डर जाओगी। I am sorry. उसे वाकई अपने किए पर मलाल हो रहा था। कैसे डॉक्टर हो तुम? हाँ, हसन से दूर होने के लिए मचलती वो रोते हुए बोली। तुम्हें नहीं पता इंसान को इन सब से हार्ट अटैक हो सकता है। गराते हुए कहा। हसन को उसकी तेज़ धड़कन अपने सीने में महसूस हो रही थी। I am sorry, वो वापस बोला। तुमने जानबूझ के ये सब किया, तुम चाहते थे मैं मर जाऊं, मेरे भाई ने तुम्हारी शादी ज़बरदस्ती मुझसे की, उसका बदला ले रहे थे। ऐसे कत्ल करते तो फांसी हो जाती या भाई मार देते, इसलिए कुदरती मौत देना चाहते थे। गुस्से से कहते उसने हाथ से ब्लेड छोड़ दिया और दोनों हाथों से हसन से दूर होने की कोशिश करने लगी, लेकिन नहीं हो सकी। वो उसे रिलैक्स करना चाहता था। उसका मजाक किस हद तक संगीन हो गया था उसे बखूबी अंदाज़ा हो रहा था और सख्त मलाल भी। वो उसकी सोच पर हैरान था। इतना सब कुछ तो उसने सोचा भी नहीं था जितना वो बोल गई थी। I am sorry ईमान। उसका सर ज़बरदस्ती सीने से टिकाते पीठ रब की। मैं मर जाती आज, अपनी मौत का सोचते उसके रोने में रवानी आई। सॉरी, वो फिर बोला। इतना सॉरी शायद ही उसने कभी एक साथ बोला था। ईमान कुछ देर बाद मुज़ाहमत छोड़कर उसके सीने पर सर रखे रोने का मुश्किल जारी रखे हुए थी, जबकि वो वैसे ही उसकी पुश्त रब करते खड़ा था। उस वक्त हसन जहांगीर को अपने किए का अपने किए पर पछतावा जैद के डर की वजह से कतई नहीं था, ना ही वो ईमान की फ़िक्र जैद की वजह से कर रहा था। ये सब फितरी तौर पर हो रहा था। उसके दिलो दिमाग में जैद का तसव्वुर भी नहीं था। और उसके सीने पर सर रखे रोती ईमान, जिसने आज तक जैद के अलावा किसी का लम्स दूर नज़र तक गवारा नहीं की थी, वो उसके इस कदर करीब खड़ी थी और उसे किसी किस्म की कबाहत महसूस नहीं हो रही थी, ना ही कुछ और। ये भी उसका फितरी अमल था। दोनों ना कबूल करते हुए भी कबूल कर चुके थे कि वो एक दूसरे के निकाह में हैं और एक दूसरे के लिए हलाल हैं।
वो गहरी नींद सोई थी। जैद जहांगीर आजकल रात के दूसरे पैर तक उसके हवासों पर काबिज रहने लगा था। वो उसे जितना नज़रअंदाज करती थी, वो उतना सोचों में बच जाता था। वो और सोती, उसकी नींद गहरी थी, लेकिन वो नींद में चक्स करती थी। हैं? गैर मामूली आवाज़ें उसे नींद से बेदार कर गईं। वो नींद से जागती सख्त हैरान हुई। घड़ी में वक्त देखा तो सुबह के दस बज रहे थे। कमरे में एमन और महर दोनों ही नहीं थे। वो समझ गई कि वो महर की ट्रेनिंग के लिए बाहर गए होंगे। वो बेड से उतरती खड़ी हुई थी जब वो कमरे में दाखिल हुए। अस्सलाम। नूर सलाम करती पीछे मुड़ी, लेकिन बाकी अल्फाज मुँह में ही रह गए महर के कपड़ों पर जगह जगह खून देकर। महर, ये सब क्या हुआ? वो भागती महर के पास आई, उसके जिस्म को छू छू कर देखने लगी, लेकिन फिर अचानक ये महसूस करती पीछे हुई, खून उसके जिस्म से नहीं निकल रहा, महर के कपड़ों पर लगा खून महर का नहीं था। महर? नज़र महर के चेहरे पर पड़ी तो आँखें बेयकीनी की चादर ओढ़ गईं। महर के चेहरे पर आसूदगी भरी मुस्कुराहट थी, चेहरे पर बला का इत्मीनान था। नूर ने उसे पहली बार मुस्कुराते देखा था, वो उसकी मुस्कुराहट देखते ज़रूर खुश होती अगर कुछ गलत महसूस ना करती तो। उसने महर के पीछे देखा तो वहाँ कोई नहीं था, वो अकेली कमरे में आई थी। ये खून किसका है? सर्द लहजे में पूछा, उसे यकीन था वो हर बार की तरह सिर्फ़ खामोश रहेगी। लेकिन आज सब कुछ गैर मतवक्के हो रहा था, वो बोली और जब बोली तो नूर को साकित कर गई। मैंने उसकी आँखें फोड़ दी और उंगलियाँ काट दी। मसरूर सा कहती वो नूर को महल लगी ही नहीं। उन उंगलियों से वो मेरे जिस्म पर सिगरेट लगाता था, मैंने एक एक करके सारी काट दी। सादा से लहजे में हल्की सी खुशी की रमक थी। वो सब महर को ऐसे बता रही थी जैसे बच्चा पेपर अच्छा करने के बाद उस्ताद को मतला करता है। वो सिसक रहा था, पर मैंने उसके मुँह पर कपड़ा ठोंस दिया जैसे उसने ठोंसा था। अब कि उसका अंदाज अजियत पसंदी की इंतहा पर था। वो खामोशी से महर को देखने लगी। महर में तब्दीली आ रही थी, वो बदल रही थी। जैसे जैसे वो अपने अंदर का गुस्सा, घुटन और अजियत बाहर निकाल रही थी, वो बदल रही थी। पर यह तब्दीली मुस्बत नहीं थी। इंसान के पास सब ख़त्म होने के बाद भी रास्ते होते हैं, बस किसी को तलाश करने होते हैं और किसी के सामने ज़ाहिर कर दिए जाते हैं जिनमें अच्छे और बुरे दोनों होते हैं। ये इंसान के इख्तियार में होता है, वो सही रास्ते का चुनाव करे या गलत, और महर ने इंतकामी रास्ता इस्तेमाल किया था। वो गलत तरफ़ मुड़ चुकी थी, पर नूर उसे कुछ भी ना कह सकी। तुमने जान से मार दिया? नूर ने गहरी सांस लेते पूछा, उसके सवाल पर महर की मुस्कुराहट सिमट गई। इतनी आसानी से नहीं, जितने दिन मैंने सहा उतने दिन अजियत दूँगी। उसके अल्फाज सफाकियत से भरपूर बेरहमाना थे। उसके बाद वो खुश होती उसके इंतकाम और हिम्मत पर, लेकिन आगे जाकर ये बहुत गलत साबित होते। आज वो हक पर रहकर अपने मुजरिमों को दरिंदगी से मार रही थी, जिस तरह उन्होंने दरिंदगी दिखाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। कल अगर उसका जहन इन सब का आदी और ऐसे ही बेरहम और सफाक हो जाता तो मुमकिन था कि कोई मजलूम भी उसके जुल्म का निशाना बन जाता।
नूर वैसे ही खड़ी उसे देख रही थी जब वो खामोशी से नूर को खड़ा छोड़कर बाथरूम में बंद हो गई। नूर ने गहरी सांस खींची और कमरे से बाहर निकली, लेकिन पहले कदम पर ही पाँव ठहर गए। बाहर लाउंज में जैद हाथ में सिगार सुलगाए गहरे कश देता मुस्कुरा रहा था और उसके सामने सोफे पर दो मर्दों के साथ एक खातून बैठी थी, जिसने जूड़ा बाँध रखा था और पीछे से पीठ नंगी थी। उसकी नज़र वापस जैद पर गई। उसने जैद को बहुत कम सिगार पीते देखा था, वरना अमूमन वो सिगरेट ही पीता था। जैद की नज़र ऊपर उठी तो वो बेख्तियार उसे देखते भरपूर मुस्कुराया। नूर के माथे पर खुद ब खुद बल पड़ा, वो क्यों अचानक ऐसे बदलता था? पल में कुछ तो पल में कुछ। उसने सिगरेट वाला हाथ ना महसूस तरीके से माथे के किनारे पर रखा, ऐसे जैसे वो माथे पर माथे से सर से हिला रहा हो और शहादत की और उसके बराबर दरमियानी उंगली जिसमें सिगरेट अटकी थी, उससे अंदर जाने का इशारा किया। नूर चौंकी, फिर उस औरत की पुश्त को देखकर जो अब खड़ी हुई गिलास में वाइन भर रही थी, जैद ने अब के सीधे होते संजीदगी से उसे घूरा। लेकिन वो मुकम्मल नज़रअंदाज कर गई। उस औरत ने एक गिलास जैद की जानिब बढ़ाया। इससे पहले जैद को जवाब देता या इनकार करता, नूर की आवाज़ ने सबको मुतवज्जे किया। जैद शराब नहीं पीता, सर्द लहजे में कहा, गुस्सा अपनी जगह पर वो चौंका ज़रूर था, वो कैसे जानती थी वो शराब नहीं पीता? वो लड़की ने पलट कर देखा तो नूर का मुँह बेख्तियार खुला, वो लड़की पीछे से इतनी हसीन नहीं दिखती थी, लेकिन बेहद हसीन थी। ये कौन है? उसने जैद की तरफ़ मुड़ते नूर की जानिब इशारा किया। जैद गुस्से से लब भींच गया। वो दोनों लड़के भी अब जैद की तरफ़ मुतवज्जे थे। मेरे साथ काम करती थी। बाकी जुमला नूर ने मुकम्मल किया। जैद का जब जवाब देने लगा था, वो सबके सामने जैद जहांगीर की बात काट रही थी। पर अब बीवी हूँ। नूर ने अपनी बात मुकम्मल करते जैद को देखा जो गुस्से से उसे ही घूरा था। बताने की ज़रूरत नहीं, तुम्हारी जैद जहांगीर की बात काटने की ज़रूरत देखते ही अंदाज़ा हो गया था। वो लड़की तंज कर रही थी आम सी बात नूर समझ नहीं सकी, जबकि उसकी आँखों में अपने लिए नापसंदीदगी वाज़े थी, जिसे उसने छुपाने की कोशिश नहीं की थी। फ़र्क नूर को भी नहीं पड़ता था। जैद की नज़रों को मुसलसल नज़रअंदाज किए वो जैद के बराबर आकर बैठ गई। नींद से उठने के बाद उसकी आँखों में हल्के हल्के गुलाबी डोरे थे। एक तरफ़ के गाल पर तकिए के कवर का हल्का सा निशान था, बाल भी कुछ बिखरे बिखरे से थे। उसको करीब से देखते जैद को अंदाज़ा हो गया था कि वो सीधा बिस्तर से उठकर आई थी। उसने मुँह धोने की भी जहमत करना गवारा नहीं किया था। जैद जहांगीर की वाइफ लगती नहीं आप वैसे, सामने बैठे लड़के ने उसके लिबास पर तंज किया था। जैद जो इम्पोर्टेड कपड़ा अपने लिबास में इस्तेमाल करता था, उसमें शिकन नहीं पड़ती थी और नूर उस वक्त शिकन ज़दा लिबास में मौजूद थी। क्यों? नूर ने चुभते लहजे में पूछा। जैद खामोश रहा, थोड़ा उससे भी सबक मिलना चाहिए था बाहर उसकी बात ना मानने का, लेकिन वो इस बात से अनजान था कि नूर सिर्फ़ उससे नहीं, बाकी सबको लाजवाब करने का हुनर रखती है। ये सवाल पूछने से पहले मिसेस जहांगीर, आप एक बार अपना हुलिया देख लेती तो ये ना कहती। वो लड़की मुस्कुरा कर कहते वाइन का गिलास लबों से लगा गई।
जैद जहांगीर को इससे फ़र्क नहीं पड़ता, जभी आज आप मुझे मिसेस जहांगीर कहकर पुकार रही हैं। उसके जवाब पर कुछ लम्हे तो उस लड़की को सांप सूंघ गया, लेकिन फिर वो वापस मुस्कुराई। वो इनकी बेनियाजी देखते अच्छे से अंदाज़ा हो रहा है, वो शायद जैद जहांगीर की खामोशी को अपने हक में समझ रही थी। अगर ये लड़की जैद जहांगीर जो बीवी के रूप में इतनी अजीज़ होती तो वो कब का उसे जिता चुका होता। लेकिन उसकी बात के बरक्स नूर अपने सीने पर हाथ रखती जैद की तरफ झुकी। चेहरे पर तकलीफ के तासुरात उभरे। वो तीनों के साथ जैद भी चौंका। सिगार एस्ट्रे में मसलते उसने नूर को सीधा किया। नूर ठीक हो? बेचैनी से पूछा। ये ड्रिंक की बदबू से सांस रुक रही है। उसने टेबल पर रखी वाइन की बोतल की तरफ इशारा किया। जैद ने फ़ौरन मुलाजिम को इशारा किया, वाइन ले जाओ यहाँ से फ़ौरन। हुक्म मिलते ही मुलाजिम ने वाइन की बोतल उठा ली। वो तीनों तो जब चौंके जब उनके हाथ से भी वाइन का गिलास लेकर मुलाजिम वहां से चला गया। ये सरासर उन्हें अपनी इंसल्ट लगी थी। नूर, जैद ने पुकारा ही था कि वो मुस्कुराती हुई सीधी हुई। पता चल गया कि जैद जहांगीर शकनज़दा कपड़ों वाली से कितना बेनियाज रह सकता है और आउट क्लास लिबास वाली को कितनी अहमियत दे सकता है। खड़े होते उसने उसके लिबास की तरफ इशारा किया और बिना रुके अंदर चली गई। जैद ने गहरी सांस लेते माथा मसला। ये किस तरह का एटीट्यूड है? उनमें से एक लड़का कुछ गुस्से से बोला। जैसा मेरी बीवी का होना चाहिए। जैद सादा अल्फाज में उन्हें खामोश करवा गया। मेरे ख्याल से जिस मकसद से आए हैं वही करना चाहिए। अपना गुस्सा काबू करती वो लड़की ने पेपर्स निकाले, साथ अपने सामने खड़े अपने बॉडीगार्ड को दोनों बड़े सूट केस खोलने का इशारा किया। बॉडीगार्ड ने सूट केस जैद के सामने खोल दिए। उसी लम्हे तहखाने के कमरे से मुबीन बाहर निकला और ठटक कर रुका। जैद भी उसे देख चुका था पर नज़रअंदाज कर गया। जैद ने आगे बढ़ते उन बैग्स में से एक छोटा पैकेट निकाल कर हाथ में लिया। हथेली पर रखकर अलग अलग अंदाज से उसे दबा कर देखा, फिर थैली खोलकर उसको दोनों उंगलियों के दरमियान मसला, फिर एक नज़र सामने बैठी लड़की को देखा। एक डोज लेकर देख लो, लड़की ने मशवरा दिया। जैद हल्के से मुस्कुराया और वो खुला पैकेट गार्ड की तरफ बढ़ाया। दूसरों के होश उड़ाने के लिए खुद होश में रहना भी ज़रूरी है। रोकड़ा, वो लड़की सिगरेट सुलगाती होंठों में दबाती बिल्कुल प्रोफेशनल अंदाज में बोली। जैद पर जो नरम करम नवाजी थी वो नूर को देखकर मर चुकी थी। माल बिकने के बाद, जैद की बात पर उसके माथे पर बल पड़े। क्या बकवास है ये? हैंड टू कैश की बात थी। सिगरेट होंठों से निकाल कर वो गराई। मुझ पर जो केस चल रहा है उस सब उसका सभी फ़ायदा उठा रहे हैं। हर कोई बहती नदी में हाथ धोना चाहता है। यहाँ माल बेचा, वहाँ पुलिस को मुखबरी। मुझे बर्बाद करना इतना आसान भी नहीं है। टांग पर टांग रखे वो सुकून से बैठ गया। वो लड़की गुस्से से जैद को देखने लगी। ऐसा कुछ नहीं होगा, तुम्हें भरोसा करना पड़ेगा, वो लड़की तहम्मुल से बोली। यही मैं कह रहा हूँ, भरोसा करना पड़ेगा। माल सप्लाई होते ही तुम्हारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे। कुछ देर की बहस तकरार के बाद जीत जैद की हुई थी। उनके जाने के बाद जैद खड़ा हुआ।
सर, ये बैग्स घर के अंदर हैं और ये ख़तरनाक है, मुबीन ने परेशानी से कहा। सबको कॉल करो और दो घंटे में इसे ठिकाने लगाओ। जैद के कहने पर मुबीन ने इस बात में सर हिलाया और अगले लम्हे ही गार्ड को बैग्स बाहर लाने का इशारा किया। नूर को मेरे कमरे में भेजो। किचन के दरवाजे पर आते अंदर मुलाजमा को कहते वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। अपने कमरे की खिड़की पर खड़ा वो अपने अंदर के इश्तियाल को दबाने की कोशिश कर रहा था जब नूर ने दरवाजे पर दस्तक दी। आ जाओ। उसकी आवाज़ से गुस्सा जाहिर था। बुलाया आपने? जैद पीछे फासले पर खड़े होते जैद के पीछे फासले पर खड़े होते आहिस्तगी से पूछा। बाहर क्यों आई थी? ये नहीं कहना कि मेरा इशारा नहीं समझा था। कमर पर हाथ बांधते उसके मुकाबिल खड़े होते संजीदगी से इस्तफसार किया। नूर खामोश रही। बाहर क्यों आई थी नूर? खुद को मेरी बीवी जाहिर किया। जब मैं नहीं कर रहा था तो। अब की आवाज़ बुलंद थी। नूर सख्ती से होंठों को आपस में प्योस्त किए जैद को देखने लगी। बताओ क्यों काटी मेरी बात? नूर का बाजू पकड़े बरबरियत से पूछा। आप क्यों छुपाना चाहते थे कि मैं क्या हूँ? क्यों जाहिर नहीं कर रहे थे रिश्ता? हाथ झटकते गुस्से से पूछा। कुछ लम्हे तो वो उसका गुस्सा देखे गया। ये इख्तियार उसने कब दिया था लोगों को रंग बदलते दिन लगते थे और ये लड़की लम्हों में रंग बदलती थी। जैद को सख्त कोफ्त हुई थी उसके बदलते चेहरों से। ताकि तुम भी महर ना बनो, मेरी दुश्मनी में कोई तुम्हें ना नोच ले। अब ईमान की तरह मेरे तुम्हारे लिए लड़का तलाश करके तुम्हें दूर नहीं भेज सकता। जब बर्दाश्त जवाब देगी तो वो चिल्ला उठा। नूर एकदम चुप हो गई। उसकी गराहट पर नहीं, उसके अल्फाज पर। फिर होंठ मुस्कुराए। वो उसकी फिक्र कर रहा था, यानी उसे ईमान जहांगीर की तरह नूर की भी परवाह होने लगी थी। उसका क्या मतलब था? क्या जैद जहांगीर मोहब्बत की सीढ़ी पर चढ़ चुका था? ये सोचते नूर की मुस्कुराहट मजीद गहरी होगी। जैद उसकी मुस्कुराहट देखते ठटका, उसका छोड़ा बाजू यकदम दबोचा। मजाक उड़ा रही हो मेरा? उसका चेहरा सख्त गिरफ्त में लेते ठहरे सर्द लहजे में पूछा। हाँ, वो कहती मजीद मुस्कुराई। मैं महर नहीं हूँ, मैं नूर जैद जहांगीर हूँ। अपनी तरफ बढ़ने वाला हाथ और नज़रें नोच सकती हूँ। मैं महर की तरह जान जाने का इंतज़ार नहीं करूँगी, जान की बाजी लगाकर जान निकाल लूँगी। जैद की आंखों में देखते यकीन से कहा। जैद की पकड़ हाथ और चेहरे पर हल्की हुई, आंखों में सुकून छा गया। जा सकती हो। नूर का बाजू छोड़ते वो दूर हटा। नूर ने पहले अपने बाजू को देखा, फिर उसे जो अब उससे दूर होते टेबल से सिगरेट का डब्बा उठा रहा था। वो लोग क्यों आए थे? वो जैद की पुश्त को देखते पूछने लगी। वो चौंका, लाइटर की तरफ जाता हाथ रोका और पलट कर बगौर नूर को देखा। वो उससे सवाल कर रही थी। वो इख्तियारात के बिना ही सब इख्तियारात उससे छीन रही थी। ड्रग्स देने आए थे, पूरे सत्तर करोड़ का माल था। सर झटकते सिगरेट जलाई और नूर को देखते सोफे पर बैठ गया। उसकी बात पर नूर को सांप सूख गया। अभी तक तो ठिकाने भी लग चुकी होंगी, वो मुस्कुराया।
ये पुलिस वाले समझते हैं इतनी आसानी से मेरे साथ खेल खेल सकते हैं, पर इस खेल में मैं उनका बाप हूँ। उन्होंने मेरा अमीन ठिकाना हासिल किया, मैंने दस वैसे और ठिकाने बना लिए। वो महीनों प्लानिंग करके मुझे जतन नीचे लाते हैं, मैं एक दिन में उससे भी ऊपर चल जाता हूँ। कहरा कश हवा के सपुर्द करते वो मगरूराना अंदाज में कहने लगा। वो ड्रग्स न जाने कितने बच्चों की ज़िंदगी बर्बाद करती होगी, कितनों के घर, कितनों का बाप पीकर होश से गुम होता होगा और औलाद भूखे पेट मरती होगी। माँ सालों कमा कर यूनिवर्सिटी भेजती होगी कि आगे औलाद उसके लिए सुकून लाए, लेकिन फिर आगे में आगे भी बुढ़ापे में कमा कर अपने साथ उसका भी पेट पाले। एक बार अपने ज़मीर में झांको कि कितनों को बर्बाद कर रहे हो, क्या ये मालो दौलत हज़ारों ज़िंदगियों से ज़्यादा कीमती है? वो नम अफसोस भरे लहजे में पत्थर सर फोड़ने का काम कर रही थी। उसकी बात संजीदगी से सुनते रहने के बाद वो एकदम हंसा। अब मुझे यकीन हो रहा है कि तुम आम सी ही लड़की हो। मुझे उम्मीद नहीं थी तुमसे इन बातों की। मजाक उड़ाते कहा, अब तुम जा सकती हो। दरवाजे की तरफ इशारा करते दो टोक लहजे में कहा और आंखें मूंदते सर सोफे से टिका लिया। नाश्ता हसन ने बनाया था। अगर सुबह वो उसको डराने वाला मजाक ना करता तो यकीनन कभी उसके लिए नाश्ता न बनाता। ईमान भी खामोशी से नाश्ता कर रही थी। हसन पर पहले जितना गुस्सा आया था, बाद में उतना ही खुद पर आ रहा था। साथ शर्मिंदगी भी हो रही थी कि वो उससे कैसे डर गई, बल्कि उसके गले लगकर रो भी गई। मुझे बैंक जाना है, नाश्ते से हाथ खींचते संजीदगी से कहा। तो सवालिया नज़रों से देखा। मुझे यहाँ के रास्ते नहीं पता, मैं न्यूयॉर्क पहली बार आई हूँ, चिताया। हसन मुस्कुराते सर इस बात में हिला गया। ये नहीं सोचना कि मैं अकेले जाने से डरती हूँ या जा नहीं सकती। दरअसल एक तरह देखा जाए तो मेरे भाई ने तुम्हें मेरा केयर टेकर बनाकर भेजा है। मेरा ख्याल रखना तुम्हारा फ़र्ज़ है। हाँ अलबत्ता मेरा खर्चा उठाने की तुम्हें ज़रूरत नहीं। मैं अपना एक दिन रेंट तुम्हें पे कर दूंगी और इस नाश्ते के पैसे भी। बल्कि अगर चाहो तो मेरा ख्याल रखने का मुआवजा भी मैं तुम्हें दे दूंगी। वो कहती खड़ी होकर एक नज़र हसन के संजीदा चेहरे पर डालकर कमरे में चली गई। कॉर्नफ्लेक्स खाते उसके हाथ रुक चुके, सख्ती से चम्मच पकड़े वो जब्त कर गया। ये लड़की इज्जत या नरमी के लायक ही नहीं थी, न जाने खुद को क्या समझती थी। एक गुंडे और मुजरिम की बहन होकर इतनी अकड़। चंद जुमलों में वो हसन की ज़ात को इतना गैर इतना हकीर कर चुकी थी जैसे वो वाकई उसके भाई का भेजा मुलाजिम हो। वो सर झटक कर नाश्ता करने लगा। उस बदजुबान से बहस करना यानी अपनी ज़ुबान ख़राब करना। बैंक तो उसे भी जाना था। नाश्ते से फारिग होकर वो बर्तन समेटने लगा। जब तक हसन फारिग हुआ, ईमान तैयार होकर बाहर आ चुकी थी। लेकिन हसन उसको देखकर चंद लम्हे ठहर सा गया। उसकी नज़रों में हैरानी ईमान ने भी देखी थी, जिसे वो जब से मिला था jeans T shirt modern dressing में देखते आया था। वो न्यूयॉर्क आकर शलवार कमीज़ पहने खड़ी थी। ऐसे क्या देख रहे हो? माथे पर बल लाए पूछा। देख रहा हूँ पाकिस्तान में मगरबी और मगरबी मुल्क में मशरकी कपड़े पहने हैं। उसका अंदाज ईमान को तंजिया लगा।
हाँ, क्योंकि इंसान को दूसरे मुल्क आकर अपनी सकाफ़त का ख्याल रखना चाहिए, ना कि अपनी सकाफ़त भूले खुद भी उनके जैसे हो जाओ। मुँह चढ़ा कर कहती वो खारजी दरवाजे की जानिब बढ़ गई। वो हसन को ये नहीं कह सकी कि उसके भाई ने एक साथ सारे बदले लिए हैं, वो भी अल्लाह जाने किस जुर्म के। उसे तो अच्छी तरह याद था उसके बैग में उसने सवाए दो शलवार कमीज़ के जो बहुत स्टाइलिश थे, बाकी सारे जीन्स और टॉप रखे थे। पर अब जब उसने बैग खोला था तो उनमें एक भी जीन्स टी शर्ट नहीं थी, बल्कि सारे शलवार कमीज़ कुर्ता पजामा थे। दोबारा आपसे कभी बात नहीं करूँगी, प्रॉमिस भाई। वो गुस्से से बुड़बुड़ाई और दरवाजे के बाहर बने छोटे से गार्डन में चहलकदमी करने लगी। वो बगौर माहौल का जायज़ा ले रही थी। हर तरफ खासी खामोशी थी। माहौल बहुत पुरसकून था। ग्यारह बजने के बाद भी वहाँ शायद सब अपने घरों में बंद थे। ना धूप, ना मिट्टी, ना गर्मी। रास्ते भी बहुत साफ सुथरे, लेकिन फिर भी उसे ये सब मुतासिर नहीं कर रहा था। ये सोच कर ही उसका दम घुट रहा था कि वो इस माहौल में ऐसे रहेगी और साथ उन लोगों पर भी हैरत हो रही थी जो पाकिस्तान छोड़कर बाखुशी यहाँ आबाद हो रहे थे। जिन चीज़ों से लोग उकता जाते थे वो वही सब याद कर रही थी। गर्मी की तपिश, धूप में खड़े रहने पर गुस्सा आना, लोगों का शोर शराबा, कितना पुररौनक था उसका मुल्क। न जाने लोग क्यों बाहर जाकर खुश होते थे। वो उन्हीं सोचों में गुम थी जब हसन बाहर आया। दो मिनट में कैब पहुंच जाएगी। मोबाइल पर कासिम को मैसेज करते उसने एक नज़र खामोश खड़ी ईमान को देखते कहा। वो जवाब दिए बिना मौसम का जायज़ा लेती रही। दो मिनट बाद कैब आई। ईमान के बैठने के बाद हसन भी उसमें सवार हो गया। जैद शाम को घर लौटा। गाड़ी घर के पोर्च में रुकी। सामने ही नूर लॉन में टहल रही थी। जैद ने उसकी पुश्त को देखते चाबी मुबीन की तरफ उछाली। उसे एमन से मालूम हुआ था कि वो एमन से बहुत कम गुफ्तगू करती है, ना होने के बराबर। बज़ाहिर वो महर से भी बात नहीं करती, पर एमन ने उसे अकेले में महर से बात करते देखा था। उसका अंदाज़ समझाने वाला था। बाद में महर से पूछने पर मालूम हुआ कि वो उसे इस दलदल में फंसने से रोक रही थी। समझा रही थी कि एक हादसे से ज़िंदगी ख़त्म नहीं होती, जानते बूझते गलत राह इख्तियार करना मतलब अल्लाह से बगावत करना है। लेकिन महर ने सिर्फ सुना ही, उस पर कोई असर नहीं हुआ। उसका अंदाज़ा उससे इसी से होता था कि उसने उसकी कई बातें एमन के पूछने पर बता दी थीं। जैद बिना कुछ बोले नूर के बराबर खड़ा हो गया। नूर ने गर्दन मोड़कर उसे देखा, लेकिन खामोशी से वापस चेहरा मोड़ लिया। तैयार होकर आओ। उसकी खामोशी पर वो संजीदगी से बोला। नज़रें उसी पर थीं। क्यों? हैरत से पूछा। बाहर चलेंगे, मुस्कुरा कर कहा। नूर ने उसकी खालिस मुस्कुराहट को देखते उसकी आंखों में देखा, फिर हल्के से होंठ दबाते चेहरा वापस मोड़ गई। मेरे पास ना कपड़े हैं कोई ख़ास, ना ही आराइश का सामान। ये जो तीन सूट हैं ये एमन के हैं और मैं मज़ीद इससे कोई लिबास नहीं मांग सकती। वो उसे जिता गई थी। जैद ने मुस्कुरा कर देखा, वो उससे शिकवा कर रही थी। ये कपड़े भी बुरे नहीं हैं, मुंह धोकर आ जाओ फिर चलते हैं। वैसे भी किसी को बहुत यकीन था कि जैद जहांगीर की बीवी को किसी आराइश की ज़रूरत नहीं।
वो आहिस्तगी से कहता अंदर की जानिब बढ़ गया। नूर ने उसके अंदर जाने तक उसकी पुश्त को देखा, फिर बेख्तियार मुस्कुरा उठी। चंद लम्हे वहीं खड़े रहने के बाद वो भी अंदर की जानिब बढ़ गई। वो मुँह धोकर बाल खोलकर दुपट्टा सही से फैलाकर सादी सी बाहर आ गई। जैद किसी से फ़ोन पर महवे गुफ्तगू था, उसे देखते बाहर चलने का इशारा किया और ख़ुद भी उसके पीछे बाहर निकला। नूर गाड़ी तक पहुँची थी, हाथ बढ़ाकर दरवाज़ा खोलना चाहा पर उसी लम्हे दरवाजे पर जैद का हाथ देखा। जैद ने उसके लिए दरवाज़ा खोला, जवाबन नूर ने गाड़ी में बैठते उसे मुस्कुरा कर देखा, वो अपनी तरफ़ बढ़ रहा था। कहाँ वो बीबी कबूल करने को तैयार नहीं था। क्या वो उससे पूछे कि वो हर लड़की के लिए ऐसे ही दरवाजे खोलता है? पर वो पूछ नहीं सकी। कोई बईद नहीं थी कि जिस तरह दरवाज़ा खोलकर बिठाया तो उसी तरह वापस उतार भी देता। थोड़ी मुसाफत तय करने के बाद गाड़ी शॉपिंग मॉल के सामने रुकी। नूर ने इस बार खुद से गाड़ी खोलने की जहमत नहीं की थी। जैद ने उतरकर उसकी तरफ़ का दरवाज़ा खोला, अलबत्ता मुँह पर मास्क सर्जिकल लगाना वो नहीं भूला था। नूर उसके हम कदम बहुत खुद एतमादी से चल रही थी। उसे अपने सादा या पुराने लिबास होने पर किसी की नज़रों से कोई शर्मिंदगी नहीं हो रही थी, क्योंकि उसके साथ उसका हाथ पकड़कर चलते जैद जहांगीर की नज़रों में उस लिबास में देखते हुए भी कोई हकारत या नापसंदीदगी नहीं थी। बाकी दूसरों की नज़रों से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो लेडीज़ बुटीक में दाखिल हुए। जैद के पीछे गार्ड इस बात की निशानी थी कि मास्क के पीछे चेहरा किसी असर रसूख वाले बंदे का है। बुटीक की मैनेजर खुद आगे आकर खुश आमदीद कर रही थी। जैद नूर के लिए लिबास पसंद कर रहा था, साथ उससे भी उसकी पसंद के मुतालिक पूछ रहा था। देखने में वो बिल्कुल नॉर्मल कपल लग रहे थे। नूर चोर नज़रों से उसे देख रही थी, जो एक केयरिंग हस्बैंड की तरह उसका हाथ थामे मॉल में घुमा रहा था। वहाँ से वापसी पर डिनर किया। दरमियान में कोई ना कोई बात होती रही। वापसी पर गाड़ी घर के पोर्च में रुकी। आओ तुम्हें किसी से मिलवाऊं। मुबीन को शॉपिंग बैग्स निकालने का कहता वो नूर का हाथ पकड़कर मेन गेट से के बाहर निकला। नूर भी साथ थी। उसके बाहर निकलने के बाद उसने एक सीटी मारी और घर के बाहर कुछ फासले पर मौजूद दो बड़े सफ़ेद कुत्ते भागते हुए उसके करीब आए। नूर एक इंच भी नहीं हिली थी। जैद ने आईब्रो उचकाई, शायद वो कुत्तों से नहीं डरती थी। वो उसके पाँव से लिपटने लगे और उसके इर्द गिर्द मचलने लगे। वो मोहब्बत से नीचे बैठा तो उनमें से एक कुत्ता उसके दोनों कंधों पर हाथ रख के खड़ा हो गया। करीब था कि वो ज़ुबान से ज़ुबान से जैद का चेहरा चाटता, लेकिन जैद ने उसका मुँह पीछे कर दिया। मिलो इनसे। जैद ने नूर का हाथ पकड़कर उसे नीचे बिठाया। नूर को साथ देखते वो कुत्ते नूर से भी चिपकने लगे थे। नूर ने मोहब्बत से उनकी गर्दन पर हाथ फेरते बालों पर से लाया। चंद लम्हों बाद जैद खड़ा हुआ, गार्ड को आवाज़ लगाई। वो दोनों कुत्तों को अपने साथ लिए सामने सड़क पर चलने लगा।
ये किसके कुत्ते हैं? नूर ने खुशी से पूछा, उसे कुत्ते पसंद आए थे। मेरे। हाथ झाड़ते गहरी सांस लेते वो कुत्तों को जाते देखने लगा जो पलट कर भौंक रहे थे। लेकिन मैंने तो इन्हें कभी नहीं देखा घर में। चौंक के पूछा, घर में नहीं रखता मैं, ये घर के बाहर रहते हैं और कोने पर इनका छोटा सा कॉटेज बना हुआ है। वापिस घर के अंदर जाते उसको भी अंदर आने का इशारा किया। लेकिन क्यों? कुत्ते वफादार होते हैं, आपके पीछे आपसे जुड़ी चीज़ों की हिफाजत करते हैं, वो हैरान थी। घर में कुत्ते रखना मेरे पापा को पसंद नहीं थे। क्यों? एक और सवाल पूछा। घर में कुत्ते रखने से फरिश्ते नहीं आते और उनका कहना था कि कुत्तों से बेहतर है माल की हिफाजत फरिश्ते करें। उनका यकीन था आयतुल कुर्सी पढ़ने से आपकी चीज़ कोई इधर से उधर नहीं कर सकता। वो उसके साथ लाउंज में दाखिल हुई। इसीलिए मैंने मैं भी नहीं रखता। पलट कर नूर को देखा, जबकि वो उसे अजीब नज़रों से देख रही थी। उसे जैद बहुत अजीब लगता था। वैसे भी एक गुनाहगार इंसान के मुंह से नेक बातें सुनना बुरा ही लगता था। वो कह तो ऐसे रहा था जैसे उसके हराम माल जिससे हज़ारों की ज़िंदगी बर्बाद होती है, इस माल की हिफाजत फरिश्ते करेंगे। ऐसे माल पर तो फरिश्ते भी लानत भेजते होंगे। क्या सोच रही हो? यही कि मेरे माल की हिफाजत फरिश्ते नहीं करेंगे या ये कि जैद जहांगीर नेक बातें कर रहा है? उसके चेहरे के तासुरात से उसका जहन पढ़ते वो मुस्कुराया। मैं जानता हूँ मेरे माल की हिफाजत फरिश्ते नहीं करेंगे, इसीलिए कुत्ते रखे हैं, लेकिन घर के अंदर नहीं, क्योंकि ये मेरे पापा का घर है। नूर को खामोश देखकर खुद ही जवाब दे दिया। शॉपिंग बैग्स तुम्हारे कमरे में रखवा दी हैं। नूर को वहीं छोड़कर वो अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। पल में बहुत नरम और पल में अजनबी, वो थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा अजीब था। बैंक में दाखिल होने के बाद हसन अपने काम में मसरूफ़ हो गया और ईमान ने अपना बैंक अकाउंट बनवाया और फिर जब पैसे ट्रांसफ़र करवाने के अपने अकाउंट का बैलेंस चेक किया तो उसका मुंह मुकम्मल खुल गया। पल भर को हवास गुम हुए। यहाँ आने से पहले उसके अकाउंट में सात लाख और चंद हज़ार थे, लेकिन अब सिर्फ पाँच हज़ार बैलेंस बाकी था जो उसके किसी काम का नहीं था। होश में आते उसका बस नहीं चला कि वो कुछ कर डाले। हाथ में पकड़ा मोबाइल ज़ोर से नीचे मारा जो फर्श पर लगने के बजाय वहाँ मौजूद कांच की टेबल पर लगा जहाँ वो बैठी थी। सबके साथ हसन भी चौंक कर मुतवज्जे हुआ और ईमान का कारनामा देखकर मुंह खुल गया। बाहर खड़े गार्ड तेज़ी से अंदर आए, बंदूक हाथ में उठाए जब हसन फ़ौरन चिल्लाया, वेट वेट ईमान, ये सब क्या है? ईमान का बाजू पकड़ते सख्ती से पूछा। उसका लहजा इंतहाई हद तक सर था और उसके हाथ पर गिरफ्त उससे भी ज़्यादा सख्त। छोड़ो मेरा हाथ, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, तुम हो ये सारे फिसाद की जड़। वो गुस्से से चिल्लाई। आप लोग माहौल ख़राब कर रहे हैं, वहाँ खड़े मैनेजर ने गुस्से से कहा। सॉरी, रियली सॉरी इन सब के लिए। वो माजरत करता गुस्से से ईमान को खींचते बाहर निकलने लगा जब तेज़ी से मैनेजर सामने आया। नुकसान के पैसे भरे बिना आप नहीं जा सकते, हसन को देखते टेबल की तरफ इशारा करते कहा। उसका कहना था कि हसन ने ईमान को यूं देखा जैसे सालिम निकल जाएगा।
गुर्बत में आटा गीला करो तुम मेरा। दांत पीसते कहते वो मैनेजर की तरफ मुतवज्जह हुआ। कितना नुकसान हुआ है? वन फिफ्टी डॉलर। मैनेजर का कहना था कि उसके माथे पर बल पड़े। इतनी सी टेबल के वन फिफ्टी डॉलर? गुस्से से पूछा। जी, आप भरिए वरना मुझे पुलिस को इन्फॉर्म करना पड़ेगा। जवाबन मैनेजर भी गुस्से से बोला, लगा दिया चूना वन फिफ्टी डॉलर का, मिल गया सुकून। ईमान को कहते उसने पर्स निकालकर मैनेजर के हाथ में पैसे रखे और ईमान का हाथ खींचते बाहर निकला। तुम्हारे भाई की तरह हराम माल नहीं है मेरे पास जो यूं लुटाता फिरूं। गुस्से से कहते फ़ोन निकालकर कैब बुक की। ईमान अपने भाई का नाम सुनते कुछ कहने ही लगी थी कि अचानक खामोश हो गई। दिमाग तेज़ी से अपना शैतानी मंसूबा बताया और होंठों पर मुस्कुराहट रेंग गई। तुम हंस क्यों रही हो? तुम्हारे भाई ने मेरी वाट लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है, मुझे बर्बाद करने में, और अब तुम कसर पूरी करो। ईमान की मुस्कुराहट उसे सर ता पैर सुलगा गई, लेकिन उसकी मुस्कुराहट कामयाब रही। मेरी बात गौर से सुनो, अभी तक मेरी नौकरी भी नहीं लगी और ना ही फ़िलहाल मेरे पास कोई सेविंग्स है, इसलिए अपनी ये फजूल हरकतें बिल्कुल बंद कर दो, वरना नेक्स्ट टाइम पैसे नहीं दूंगा, जेल जाओगी। गुस्से से कहते वो सामने रुकी कैब में बैठ गया। ईमान भी उसके साथ ही बैठ गई। तो जो अस्पताल में लोगों की बीमारी का फ़ायदा उठाते लूटते थे वो कहाँ गया? उसका जुमला तीली लगाने वाला था। क्या बकवास है ये, मतलब क्या है लूटता था? उनका इलाज करके उसका मुआवजा मिलता था, ना कि तुम्हारे भाई की तरह लोगों की बर्बादी का पैसा खाता था। ईमान ने उसे बगौर देखा। पाकिस्तान से निकलती उसकी ज़ुबान बहुत तेज़ चलने लगी थी। ईमान मुस्कुराकर रुख मोड़ गई, जबकि वो उसके मुस्कुराने पर दिलो जान से जला था। और हाँ, जो कमाता था वो अपनी माँ को देता था, लेकिन तुम्हारे भाई की बदौलत रोड पर आ गया हूँ। ईमान के सर को घूरते कहा। अच्छा अच्छा को लंबा खींचते वो हसन का जब्त आजमा रही थी। मैं एक शरीफ इंसान हूँ, यूं लोगों के सामने मेरा तमाशा आइंदा लगाया तो अच्छा नहीं होगा। जहाँ जाती हूँ मेरी बेइज्जती करवाती हो। वो बेबस था, वरना ईमान का यहीं गला घोंट देता। अजीब ही मामला था। वो उसका इतना वो उसका ख्याल मुखलिस दिल से करता था, लेकिन उसके साथ कुछ बुरा करने का सोचने पर ज़ैद की धमकी याद आ जाती थी। घर पहुंचे तो ईमान हमेशा की तरह कमरे में जाने के बजाय हसन के सामने सोफे पर बैठ गई। होंठों पर मुस्कुराहट थी। हसन गुस्से से उसे घूरने लगा। पाँच मिनट ऐसे ही गुजरे, वो खुद को कुछ भी कहने से बाज रख रहा था, वरना ये लड़की उसकी जान मजीद जला देती। पैसे दो मेरे। यकदम हसन की आवाज़ पर उसने खिड़की से नजरें हटकर हसन को देखा। कौन से पैसे? वही पैसे जो सुबह मुझे लुटाने का कह रही थी। एक दिन किराया, नाश्ते का खर्चा और तुम्हारा ख्याल रखने का मुआवजा। अब के मुस्कुराहट हसन के चेहरे पर थी।
तुम मुझसे खुद पैसे मांग रहे हो? कुछ ना समझ आया तो बात उसी पर घुमाई। हाँ मांग रहा हूँ, मैं ऐसा ही हूँ, पैसे दो। दो टोक कहा। ईमान की मुस्कुराहट ऐसे गायब थी जैसे हो ही ना। बीवी का खर्चा उठाकर उससे पैसे मांगते हो? अभी बेरोजगार हो, आगे भी बेरोजगार ही रहोगे। शर्म दिलानी चाहिए। अब हसन को कंफर्म हो गया था कि उसका अकाउंट जिसके जोर पर वो अकड़ रही थी वो जैद खाली करवा चुका था। उसने मुस्कुराकर गहरी सांस ली और सोफे से पुश टिकाते दोनों हाथ फैलाते टांग पर टांग जमाई। अंदाज चौधरियों वाला था। उसे पहली बार जैद के फैसले से खुशी हुई थी। ऐसे क्यों देख रहे हो? उसके बदले अंदाज देखते ईमान को गड़बड़ का एहसास हुआ, साथ ही शिद्दत से अफसोस हुआ अपनी चरब जुबानी पर। मेरा तुमसे कोई मोहब्बत का रिश्ता तो है नहीं, जोर ज़बरदस्ती का है, और फिर तुम भी बला की गैरतमंद हो तो मेरे माल पर तो अपनी ज़िंदगी नहीं गुजारोगी, टांग झुलाते कहा। उसने अना एक तरफ रखते जैद को कॉल मिलानी चाहिए, पर यह देखकर शिद्दत से मलाल हुआ कि वो अपना मोबाइल तोड़ चुकी है और तो और नंबर भी याद नहीं। मेरी एक बार जैद भाई से बात करवा दो, नरमी से कहा। वही मिसाल थी, ज़रूरत के वक्त गधे को भी बाप बनाना पड़ता है, फिर ज़बरदस्ती से ही, पर सामने वाला शोहर था। सॉरी डियर, मेरे पास नंबर नहीं। हसन का लहजा उससे ज़्यादा शीरी था। ईमान उसे परेशानी से देखने लगी। शायद हर बार की तरह इस बार भी उसका दिल नरम पड़ जाता। बोलो, अच्छा चलो, मैंने कल तक तमाम खर्चे माफ़ किए, तुम अब से अपना बोरिया बिस्तर बांधो और निकलो। कतियत से कहा। ईमान सदमे से उसे देखने लगी। मैं कहाँ जाऊंगी, मेरे पास पैसे भी नहीं है और ना ही मैं यहाँ किसी को जानती हूँ। हसन की बात को संजीदा लेते वो घबराई। तो मैं क्या करूँ, मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं, मुझे अपने घर के लिए और खाना बनाने के लिए मेड भी रखनी है, मैं एक साथ इतने खर्चे नहीं उठा सकता। अपने हाथ ऊपर करते वो ईमान से दामन छुड़ाने लगा। क्या मतलब है, फिर मैं कहाँ जाऊंगी? बीवी हूँ तुम्हारी, बीवी से कौन मुआवजा मांगता है? गुस्से से पूछा। वो एक बार फिर बीवी बीवी की रट लगाने लगी थी। तुम्हारी गैरत कहाँ गई? क्या तुम्हारी इज्जत नफ्स गवारा करेगी कि तुम मेरे यानी डॉक्टर हसन की कमाई खाओ? इस बार वार इज्जत नफ्स पर था। ईमान लब लब भेंज गई। कुछ लम्हे खामोशी से सिरके, फिर हसन की पुरसोच आवाज़ गूंजी। ईमान ने सवालिया नज़रों से देखा। मैं जो मेड रखूँगा तुम उसके बदले काम कर सकती हो? हसन की बात सुनने के बाद वो गुस्से से सुर्ख हो चुकी थी। आज सुबह ही जिस तरह वो उसकी ज़ात को गिरा रही थी, अब हसन भी वही कर रहा था। मैं मेड? गुस्से से पूछा। हाँ मेड, इस तरह तुम्हारी इज्जत नफ्स भी कायम रहेगी और तुम अपनी मेहनत का खा रही हो और मेरे लिए भी आसानी।
हसन की बात सुनते वो लब भेंज गई। ज़िंदगी अचानक इतनी मुश्किल हो गई थी। क्या करना होगा मुझे? कुछ तवक्कुफ़ के बाद पूछा। हसन गहरा मुस्कुराया, वो मान गई थी। झाड़ू, पोछा, डस्टिंग, बर्तन धोना, वॉशरूम धोना, खाना बनाना और मेरे कपड़े धोकर इस्त्री करना। काम गिनवाते गिनवाते वो रुका। और दीवारें वगैरह तो तुम खुद ही झाड़ लोगी, मुझे धूल मिट्टी बिल्कुल नहीं पसंद। इतने सारे काम मैं नहीं करूँगी, झुंझलाते हुए कहा। पहली बार उसे जैद से चिढ़ हो रही थी। तो ज़ाहिर है मैं भी फिर तुम्हारे खर्चे नहीं उठा सकता। तुम्हारा सुबह का नाश्ता, तुम्हारे दोपहर का खाना, तुम्हारे रात का खाना, कपड़े, जूते, छोटी छोटी दस चीज़ें होती हैं। फ़ौरन जिताया। ईमान कुछ देर कश्मकश में होंठों होंठ दांतों में चबाती रही। साथ दरमियान में हसन पर भी नज़र डाल लेती जो उसे ही दिलचस्पी से देख रहा था। मुझे अलग रूम चाहिए, डिमांड रखी। ठीक है, मैं दो कमरों का अपार्टमेंट ले लूँगा, हसन ने हामी भरी। उसका इरादा तो वो सुबह ही कर चुका था। मुझे मोबाइल भी चाहिए, अगली डिमांड बताई। हसन ने उसे घूरा। मोबाइल कुछ वक्त तुम्हारी कारकर्दगी देखकर दिलाऊँगा और अब जाओ मेरे लिए एक कप कॉफ़ी का बना कर लाओ। पहला हुक्म दिया। ईमान जब से मुट्ठियाँ भींच कर उठ गई। अभी वक्त हसन का था, वो वक्त दूर नहीं था जब वो उसे अच्छी तरह उसकी हैसियत जिताती, जिस तरह वो उससे बेआसरा समझकर अपने ताबे कर रहा था। बहुत जल्द ईमान जहांगीर उसे सबक सिखाने का इरादा रखती थी। वो अस्पताल के बेड पर लेटी थी। नीम व आँखों से उसने सुन होते दिमाग से देखना चाहा, लेकिन स्याही अभी तक नज़रों में खुली थी। कमरे में मौजूद नीम अंधेरा एक बार उसे वापस स्याही की आगोश में ले रहा था, लेकिन उस स्याही में सुकून नहीं था। वो ज़बरदस्ती अपनी आँखें खोलने की कोशिश करने लगी और फिर थक कर कोशिश तर्क करती बोझल होती आँखों पर पलकों की झालर गिरा ली। एक बार फिर जहन तारीक हो गया और आँखें साकित। न जाने वो और कितना वक्त बेहोशी के आलम में रही थी। जब उसकी दोबारा आँख खुली तो दूसरे लम्हे वो आँखें बंद कर गई। कमरा रोशन था, लेकिन अब मामला कुछ और था। नसीब ने ऐसा पलटा खाया था कि रोशनी होने के बावजूद उसके अंदर की तरह बाहर भी तारीक हो गया था। उसने अपनी आँखें आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल खोली और ठहरी नज़रों से सफ़ेद छत को घूरने लगी। नूर, अभी उन्होंने पूरा नाम भी नहीं लिया था कि वो बेलचक अंदाज में उनकी बात काट गई, लेकिन उसके कारदार लहजे और चेहरे पर छाए गैर मामूली संजीदगी के तासुरात उसके अंदर की टूट फूट बता गए थे। ऑपरेशन कामयाब हो गया ना? उसका लहजा पर अफसोस था। उन्होंने तासुब से देखते उसके सर पर हाथ रखा, जिसे ज़िंदगी बचने की शायद कोई खुशी नहीं थी। अल्लाह का शुक्र, तुम भी शुक्र अदा करो, एक तरह से नई ज़िंदगी मिली है तुम्हें। उन्होंने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरा।
ऐसी ज़िंदगी से तो बेहतर मौत थी ना, वो अपना मजाक उड़ा रही थी। अल्लाह को उसकी नेमतों से इनकार करने वाला इंसान नहीं पसंद। दोबारा ज़िंदगी से नवाजना कितनी बड़ी नेमत है, उन्होंने नरमी से सरजनिश की। वो जानते थे उसका संभलना मुश्किल है। किसने दिया मुझे अपना गुर्दा? ठंडे ठार लहजे में पूछा। उसने जिद में अपना इलाज रुकवा दिया था। उसकी नज़र में ऐसी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं था जिसमें उसका सबसे बड़ा ख्वाब बाकी ना रहा था। उसकी सारी चाहतें छीन ली गई थीं। आखिरी सांसें भरा था, उसने अपना गुर्दा तुम्हें डोनेट कर दिया। वो उसका सर से लाते बोले, मरते मरते भी बददुआ ले गया। चुभन और तेज काट सी थी उसके लहजे में। वो मायूसी से उसे देखने लगे। वो जानते थे वो उसका शौक था और फिर शौक janoon और दीवानगी में बदल चुका था। वो अपनी मंजिल लिए मंजिल की आखिरी सीढ़ियाँ चढ़ रही थी जब अचानक एक जानलेवा ज़लज़ला आया जो उसके ख्वाबों को ताबीर समेत नोच गया। वो फलक की ऊंचाइयों से ज़मीन पर गिरी थी, साथ ही वापस ऊपर चढ़ने वाला रास्ता तोड़ दिया था। सालों बाद फुर्सत मिलने पर वो लंदन गई थी। दो माह की छुट्टियां मिली थी उसे। लंदन आए उसे कुछ वक्त ही गुजरा था जब उसके पेट में दोबारा हल्का हल्का दर्द शुरू हुआ, जैसे चंद महीनों से हो रहा था। उसका बाप फिक्रमंद हुआ था, लेकिन वो उनकी फिक्र को देखते उन्हें समझा चुकी थी कि उसका मुकम्मल चेकअप हो चुका है और रिपोर्ट में कोई बीमारी नहीं आई। वो मुतमईन तो ना हुए थे पर खामोश हो गए थे। लंदन आने के कुछ दिन बाद उसके पेट में शदीद दर्द हुआ, इतना कि रोने लगी। हॉस्पिटल लेकर गए। मुकम्मल चेकअप के बाद इल्म हुआ कि उसके दोनों गुर्दे किसी काम के नहीं रहे। वो ये खबर सुनते इस कदर टूट गई थी कि ज़ुबान से कहने को एक लफ्ज़ भी नहीं था, कहने को कुछ बचा ही नहीं था। वो मजबूत लड़की को किस्मत ने तोड़ दिया था। वो इलाज नहीं चाहती थी। वो अपने बाप को समझाती थी कि वो ऐसी ज़िंदगी कैसे गुजारेगी जिसके जो बेमकसद हो, तो वो सिर्फ इतना कहते थे कि मौत का वक्त मुकर्रर है और ज़िंदगी में मकसद नहीं होती। उसके बाद वो बहुत सिसकी थी, बहुत रोई थी, अपनी ज़िंदगी से गिले भी बहुत हुए थे। वो मंजिल से दूर हो चुकी थी और दरमियान से रास्ता हटा लिया गया था। लेकिन फिर एक और रास्ता उसके सामने खुला, बहुत रोशन रास्ता, लेकिन मंजिल वो नहीं थी, मंजिल बदल चुकी थी, लेकिन रास्ता चमकदार था, हरा भरा रास्ता जिस पर जुगनू टिमटिमा रहे थे। वो खुशी से कदम तेज़ी से बढ़ाने लगी। जब उसके सामने खूबसूरत सा दरवाज़ा खुला, वो कदम आगे को बढ़ाने लगी, लेकिन फिर रुक गई। चेहरे से खुशी ऐसे गायब हुई जैसे हो ही ना। खूबसूरत दरवाजे के अंदर ज़ैद जहांगीर खड़ा था। हमेशा की तरह स्याह लिबास ज़ेबे तन नहीं किया, वो मुकम्मल सफ़ेद लिबास में संजीदगी से खड़े उसे देख रहा था। मेरी मंजिल ये नहीं।
वो कदम पीछे लेने लगी, लेकिन यह झटका शदीद था कि पीछे अचानक से एक बंद बारीक जाल दीवार की सूरत खड़ा था कि वो पलट नहीं सकती थी। उसने ग्रिल हिलाते अपने पापा को पुकारा, लेकिन वहाँ कोई नहीं था। वो अकेली थी, बिल्कुल तन्हा। पीछे कदम वो चाह के भी नहीं ले सकती और आगे कदम लेना नहीं चाहती थी। वो दरमियान में अटक गई थी, उसे राह दिखाने वाला कोई था नहीं। फैसला उसकी अपनी ज़ात पर मबनी था और उसके कदम जैद जहांगीर के जाने पड़ने से इनकारी थे। वो वहीं बैठ गई, पीछे जा नहीं सकती थी और आगे जा नहीं रही थी, जबकि जैद वैसे ही संजीदा खड़ा उसे देख रहा था। मेरी मंजिल जैद जहांगीर नहीं, वो सरगोशी नुमा बोली। उसका जिस्म पसीने से शराबूर हो चुका था, वो नींद में बुड़बुड़ा रही थी। फिर मंजर बदला, वो आंखें बंद किए बेबसी से सर घुटनों पर टिका गई। कुछ देर बाद सर उठाया तो जैद जहांगीर को अपनी तरफ कदम बढ़ाते देखकर ठठक कर खड़ी हो गई। उसका लिबास अब बदल चुका था, वो सफ़ेद की जगह स्याह लिबास में थी और चेहरे पर मुस्कुराहट थी। वो उस तक पहुंचा ही था कि वो आंखें खोलकर उठ बैठी। कमरे में मुकम्मल अंधेरा था और आंखों में नींद का भारीपन। वो चाहने के बावजूद अंधेरे के बायस कुछ नहीं देख सकी और उठने की उसमें हिम्मत नहीं थी। वो वैसे ही घुप अंधेरे में बेड पर गिर गई। कमरे में अंधेरा था, आंखें बंद करने का क्या फ़ायदा था। उसकी आंखें अंधेरे में भी पूरी खुली थीं। वो उस रोशन मंजिल से डर गई थी जिसके आखिरी हिस्से पर जैद जहांगीर खड़ा था। पीछे उसके लिए रास्ता बंद कर गया कर दिया गया था। यही सब तो उसकी हकीकी ज़िंदगी में हो रहा था। वो जैद जहांगीर की दस्तरस में थी पर उससे दूर थी। वो पीछे होना चाहती थी पर नहीं हो पा रही थी। दिल इतनी मजबूत लगाम डालता था कि वो हारने लगी थी, लेकिन दिमाग किसी सूरत उसे कदम आगे बढ़ाने नहीं दे रहा था। वो नूर थी, वो कुछ और थी। उसकी ज़िंदगी का हासिल जैद जहांगीर नहीं हो सकता था। वो सख्ती से आंखें मीच गई। तुम मेरी मंजिल नहीं जैद, वो संग दिली से बोली। दिन कभी आहिस्ता तो कभी तेज़ी गुजरते महसूस हो रहे थे। ज़िंदगी मामूल पर होते हुए भी मामूल पर नहीं थी। कोई ऐसा दिन नहीं था जिसमें हसन ने अपनी माँ को फ़ोन नहीं किया था। वो रोज़ मैसेजेस भी करता था लेकिन वो जवाब नहीं देती थी। इस बात का वो शुक्र अदा करता था कि उन्होंने ब्लॉक नहीं किया। वो उसके तमाम मैसेजेस पढ़ती और सुनती थी लेकिन जवाब नहीं देती थी। रोज़ हसन के नाम पर इनडायरेक्टली व्हाट्सएप स्टेटस लगता था जिसमें माँ के हकूक़ बयान होते थे। ये दो महीने उसके लिए बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहे थे और आगे का वक्त भी मसरूफ़ ही रहने वाला था। उसकी पढ़ाई शुरू हो चुकी थी, अलबत्ता उसे पहली बार ईमान की पढ़ाई से चिढ़ देख कर खुशी हुई थी जब उसने पढ़ने से साफ इनकार कर दिया था क्योंकि वो उसकी फ़ीस अफोर्ड नहीं कर सकता था।
पार्ट टाइम वो अस्पताल में रहता था, वहाँ से आने वाली अजर से ज़रूरियात आराम से पूरी हो रही थीं। वो दो कमरों का अपार्टमेंट ले चुका था। घर के काम ईमान करी थी, वो अलग बात थी। ईमान को सिखाने की कोशिश में काफ़ी काम वो खुद भी कर लेता था। ईमान को उसने मोबाइल भी दिला दिया था, जो उसने बहुत अकड़ से लिया था। उसके कहने के मुताबिक वो अपनी मेहनत का मुआवजा ले रही थी, जबकि हसन उसकी इसी नासमझी पर हंसता था कि वो इनडायरेक्टली खुद को मेड कहती थी। लड़ाई झगड़ा मुँह मारी तो मामूल का काम था। किसी दिन अगर ना हो तो उस दिन हसन घर पर नहीं होता था। ईमान की पड़ोस में एक अंग्रेज़ दोस्त भी बनी थी, जिससे बातें करते उसने बहुत भरम से अपने भाई का तारुफ करवाया था। साथ नेट पर उसकी तस्वीर भी दिखाई थी। जब उसकी दोस्त के शोहर ने ये बात हसन को बताते तस्दीक चाही तो हसन का दिमाग भग से उड़ गया। उसने फ़ौरन ईमान को झूठा कहा और कहा कि उसको आदत है ऐसा मजाक करने की, ईमान का कोई भाई नहीं। वापस घर आकर उसकी ईमान से अच्छी खासी बहस हुई थी। वो शाम जल्दी घर लौटा, डोर बेल बजी, बजाई, दरवाज़ा किसी ने नहीं खोला। उसी लम्हे पड़ोस से ईमान की दोस्त निकली। वो मार्केट गई है। उसने हसन को आगाह किया। हसन ने गहरी सांस लेते इस बात में सर हिलाया और अपने बैग से चाबी निकालने लगा। दरवाज़ा खोलकर अंदर आया। कुछ लम्हे सोफे पर बैठने के बाद जब भूख का एहसास हुआ तो किचन में आया। वो जानता था खाने में क्या होगा। ईमान को सिर्फ पास्ता और पराठा बनाना आता था, वो भी न जाने उसने कैसे सीख लिया था। तो ज़्यादातर खाने में पास्ता या पराठा ही होता था या फिर नूडल्स। वो प्लेट और चम्मच लेकर चूल्हे के पास आया। ढक्कन हटाकर देखा तो चंद पल बेयकीनी की नज़र हुए। अंदर मसाले वाले आलू बने हुए थे। उसे खुशगवार हैरत हुई। प्लेट में अपने लिए निकाल कर अंदर चार आलू के टुकड़े छोड़ दिए। सोफे पर बैठकर चम्मच से तोड़कर पहला चम्मच मुंह में रखा। मिर्चों की तेज़ी उसकी ज़ुबान से होती हलक में उतर गई। उसने तेज़ी से खड़े होते प्लेट टेबल पर रखी और फ्रिज से पानी की बोतल निकालते मुंह से लगाई। वापस सोफे पर बैठा। आलू में मिर्चें बहुत थीं, शायद उसे तेज़ी का अंदाज़ा नहीं हुआ था, लेकिन यह चटपटा जायका हसन को बहुत मज़े का लगा था। उसने वापस खाना शुरू किया। हर नवाले के बाद उसे पानी पीना पड़ रहा था, लेकिन फिर भी वो खा रहा था। आखिरी आलू प्लेट में बाकी था जब डोर बेल बजी। रुमाल से नम होती नाक साफ करते उसने दरवाज़ा खोला, पर दरवाजे पर खड़े एक ही जगह दो नफूस देकर उसका रुमाल वाला हाथ मुंह पर ही रह गया। ईमान के पीछे एक गोरा हसीन सा लड़का खड़ा था। कार्गो पेंट पर काली सैंडो पहनने बाल उसके सर पर खुशखुशी थे। उसके चेहरे से होते हसन की नज़र उसके हाथों पर ठहरी, जिसमें शॉपिंग बैग्स थे, जबकि वो लड़का भी कुछ हैरत और नागवारी से हसन को देख रहा था, जैसे हसन की मौजूदगी उसे पसंद ना आई हो। ईमान मुड़कर लड़के के हाथ से शॉपर्स लेने लगी और वो लड़का भी ईमान को नासमझी से देख रहा था। ये कौन है? लहजे में शदीद नागवारी थी। ईमान शॉपर्स लेते चौंकी, हैरत से हसन को देखा। क्या वो उस लड़के से चिढ़ रहा था?
सवाल उभर कर मादूम हुआ। मैं सामान लेकर आ रही थी, मेरे पीछे आया कि बाजी मैं मदद कर देता हूँ। मैंने भी कहा, ठीक है भैया, मेरे शोहर को तो तौफीक है नहीं और भाई न्यूयॉर्क में फेंक कर भूल गया तो मैं एक भाई से ही। ईमान लड़के के हाथ से बैग देती तंजिया कहते अंदर की जानी पड़ गई। हसन खामोशी से उसकी पुश्त देखने लगा। ईमान का अंदाज और उसके जुमले तंजिया थे, लेकिन फिर भी उसने इतने सीधे जवाब की उम्मीद ईमान से नहीं की थी। सीधा जवाब तो ईमान भी नहीं देना चाहती थी, लेकिन अपने किरदार पर सुनना उसे गवारा नहीं था। अगर आज वो उसे जलाने के लिए कुछ उल्टा बोलती तो यकीनन वो भी ज़रूर बोलता। हसन ने सर झटकते पीछे देखा तो वो अंग्रेज़ लड़का अंदर झांकने की कोशिश कर रहा था। चेहरे पर गुस्सा आया था। हसन को समझने में देर नहीं लगी कि वो लड़का किस नीयत से आया था। हसन का दिल किया ईमान को एक जोरदार थप्पड़ रसीद करे। बेशक पाकिस्तान में आए दिन ऐसे हादसात सामने आते थे, बाहर ममालिक में ये ज़्यादा होता था। उस लड़के को बिना कुछ कहे हसन ने उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया और ईमान के पीछे आया, जो कुछ हैरत से हाथ के शॉपर्स टेबल पर रखी आलू की तकरीबन खाली प्लेट को देख रही थी। उसने आज मजबूरन नेट से कोई आसान खाने की तरकीब निकाली थी। उसने सोचा था हसन रोज़ एक सा खाना खाकर थक जाएगा तो मीडिया बंद तो मेड का बंदोबस्त कर लेगा, लेकिन उसे ढीठ बने वो सब खाते देखकर उसे बहुत गुस्सा आया। वो खुद ये सब खा खा कर थक चुकी थी, इसीलिए आज कुछ नया और आसान बनाने की कोशिश की थी। तुमने आलू खा लिए? उसने हैरत से पूछा। वो तो सिर्फ एक ही खा पाई थी, क्योंकि मिर्चें छोटे चम्मच के नाप के बजाय वो बड़े चम्मच से डाल चुकी थी। ये सब क्या था ईमान? संजीदगी से पूछा। क्या? सोफे पर बैठते वो कंधे उचकाते अनजान बन गई। इस लड़के को घर तक क्यों लाई? तुम जानती हो तुम्हारे लिए कितना गलत साबित हो सकता था। ईमान से कुछ फासले पर बैठते उसे अकल देनी चाहिए। वो घर तक वैसे भी आ रहा था, मुझे फॉलो कर रहा था, मैंने उससे सजा भी दे दी और फ़ायदा भी उठा लिया अपना सामान उठवा कर। शान से अपनी मौक़िफ़ पर डटी रही। ये दुनिया इतनी सीधी तरह नहीं चलती जैसे तुम सोचती हो। कम अकली पर मातम किया। हाँ बिल्कुल, तुम इतना सीधा बिल्कुल नहीं चले जितना मैंने सोचा था। ताक कर तंज मारा हसन ने घूरा। और वैसे भी जो औरतें बेसहारा होती हैं वो ऐसे ही मदद लेती है जिनके साथ किसी मर्द का सहारा नहीं होता, दूसरे मर्द ऐसे ही उनको फॉलो करते हैं। वो कंधे उचका के हसन ने तासुब से नफ़ी में सर हिलाते उसे देखा। वो पल में बिल्कुल भोलिया और मजलूम बन जाती थी और अगले लम्हे दो मिनट में समझने वाले को गलत साबित कर देती थी। अभी भी कुछ ऐसा ही हुआ। हसन आहिस्ता से उसके करीब हुआ और सोफे पर बाजू फैला लिए। ईमान ने अबरू उचकाई। शोहर हूँ तुम्हारा, मुस्कुरा कर कहा। ईमान ने संजीदगी से घूरा, अंदाज साफ कह रहा था, शराफत से पीछे रहो। हसन ताबेदारी से पीछे हुआ। वैसे हर वक्त मियाँ बीवी शोहर की रट लगाए रखती हो, एक बार मैं लगाऊं तो बर्दाश्त नहीं होता। चढ़कर कहते उसने प्लेट उठा ली। ईमान मुस्कुराहट छुपाने को रुख मोड़ गई। उसे हसन का चिड़ चढ़ाना बहुत पसंद था।
जैद का रवैया नूर के साथ नरम हुआ था। नूर ने जो दूसरी चीज़ शिद्दत से महसूस की थी, वो तमाम मुलाजिम का बहुत मोहतात रहना था। वो उससे बदतमीज़ी नहीं करते थे, ना ही पलट कर जवाब देते थे। खुद से मुखातिब भी होते तो बहुत अदब से। हद के मुबीन भी अब उसके सामने नज़रें झुकाता था। वो जानती थी ये सब जैद की वजह से है, ये अहमियत उसे जैद की वजह से मिली है। अंदर एक अजीब सी खुशी थी। वो इस बार खुद से ड्राइंग रूम में गई, जहाँ जैद से कोई मिलने आया था, लेकिन वहाँ सिर्फ मर्दों को देखकर वापस लौट आई। जैद ने उसे दरवाजे से पलटते देखा था और उसका मोहतात अंदाज दिल से सराहा था। वो उस रोज़ सिर्फ लड़की देखकर आई थी। दिन हफ्ते और हफ्ते महीने में तब्दील हुए, लेकिन उनका रिश्ता सिर्फ चंद सीढ़ियाँ ऊपर चढ़ा था। मोहब्बत तो न जाने कब दिल में पंजे गाड़ चुकी थी, एहसास ही नहीं हुआ था। शायद जब वो जेल में था तब, जब उसे मुबीन ने आकर बताया था कि वो रो रही है, या तब जब उस पर से सारे शक ख़त्म हो गए थे। वो अब उसका एहतराम भी करने लगा था, इसलिए घर के हर एक मुलाजिम पर उससे सर और नज़रें झुकाकर बात करना फ़र्ज़ कर दिया था। वो उसको अपने साथ बाहर ले जाने लगा था, उसकी फ़िक्र अब ज़ाहिर करने लगा था, लेकिन सब अहम सीढ़ी चढ़ना अभी बाकी था। वो उस पर एतबार नहीं कर सका था। अंधा एतबार। मियाँ बीवी एक दूसरे के लिबास की मानी थे। वो उसे कबूल करके बीवी का दर्जा देते उससे राज छुपा नहीं सकता था। शक की इमारत टूट कर ज़मीन पोस हो चुकी थी, पर बुनियाद बाकी थी। मुमकिन था वो भी जद रेज़ा रेज़ा हो जाती। उसने अपने काम के मुतल्लिक मुबीन और एमन को बताना भी छोड़ दिया था। वो दोनों हैरान होते थे जब अलग अलग जगहों पर माल उतरता था और बिना किसी खबर उन्हें अचानक डिलीवरी का हुक्म मिलता था। वो दोनों भी जैद की नज़रों में एतबार खो चुके थे। वो ईमान से भी लम्हा भर को भी गाफिल नहीं था। उसके पल पल की खबर उसकी बंदी और ईमान की दोस्त और पड़ोसी उसे वक्तन फ़वक्तन देती रहती थी। उसे बैंक में क्या ईमान का तमाशा भी दिया था। वो खुश था अपने फैसले पर, लेकिन मुतमईन नहीं। वो अभी हसन की वालदा के सामने सच्चाई बयान करने का इरादा भी नहीं रखता था, वरना माँ को साथ देकर उसका रवैया ईमान के साथ बिगड़ने का ख़तरा लाहक था, जबकि वो हसन की ईमान के लिए दिल में पैदा होती फितरी फ़िक्र से लाइल्म था। कहाँ जा रही हो? किताब पर कुछ लिखते हसन ईमान को बाहर जाते देखकर चौंका। शॉपिंग पर, संजीदगी से जवाब देती वो दरवाजे की सिमत बढ़ गई। पैसे कहाँ से आए? वो पूछ बैठा। ईमान ने चौंक कर उसे देखा, फिर सीने पर हाथ बांधे मुस्कुराई। मैंने पाकिस्तान से लाए अपने पाँच छः न्यू ड्रेस सेल कर दिए, चुबा कर कहा। हसन को शर्मिंदगी सी हुई, जो भी था उसकी ज़रूरियात का ख्याल करना चाहिए था। किसने ख़रीदे तुमसे? बात घुमाने को पूछा। पड़ोसन ने, जिता कर कहा। बहुत नेक है, अच्छे पैसों में ख़रीदे, साथ मुझे दो न्यू जीन्स टी शर्ट भी दिए।
अपने पहने हल्के पीले रंग के टी शर्ट की तरफ इशारा किया। वो उसका बात घुमाना समझी थी, जब भी जानबूझकर मजीद शर्मिंदा करने के लिए कहा, अच्छा आप पाँच मिनट रुको, मैं तैयार होकर आता हूँ। वो किताब बंद करता खड़ा हुआ। किस खुशी में? आईब्रो उचकाई। ताकि तुम्हारे साथ जा सकूँ, वरना फिर किसी ऐरे गैरे को घर तक लाओगी। वो भी जवाबन तंज करता कमरे में चला गया। कैब का किराया फिर तुम दोगे, सुना? पीछे से हाँक लगाई और सोफे पर बैठ गई। अगर हसन साथ चलता तो उसका फ़ायदा था। जैसा उसने सोचा सुना था, यहाँ वैसा कुछ नहीं था। उसने अपनी दोस्तों से सुना था कि वहाँ लड़कियाँ आज़ादी से कहीं भी घूम सकती हैं, वहाँ कोई परेशान नहीं करता। लेकिन यहाँ वो जितनी बार बाहर गई थी, कोई ना कोई उसके पीछे ज़रूर पड़ा था। ऐसे में हसन का साथ तहफ़्फ़ुज़ दिलाता था। थी तो वो भी एक मशरकी लड़की। पाँच मिनट बाद हसन बाहर निकला तो चंद पल के लिए ईमान ठटकी। वो मामूल से हटकर आज ब्लैक जीन्स पर ब्लैक की टी शर्ट पहने हुए था। बाल रफली हल्के हल्के बिखरे थे, जैसे उसने उन पर हाथों को बर, को ही ब्रश समझ कर फेरा हो। टी शर्ट के हाफ आस्तीन देखते ईमान को एहसास हुआ था कि वो कसरत करता है, हैं? ईमान की नज़रें खुद पर देखते उसने आईब्रो उचकाई। पहले जाकर जैकेट पहन कर आओ, नखरे से कहा। क्यों? वो नासमझी से पूछने लगा। बाहर ठंड है। उसे खुद नहीं मालूम था उसने जैकेट क्यों पहनने को कहा। मैं कंफर्टेबल हूँ, चलो। ईमान की बात को नज़रअंदाज किए वो बाहर निकल गया। ईमान अपनी बात नज़रअंदाज होने पर दांत पीसती बाहर निकली। हकीकत तो ये थी, आज हसन उसे मामूल से हटकर हैंडसम लगा था और उसके कसरती बाजू उसने ये बात भी शिद्दत से महसूस की थी कि यहाँ की लड़कियाँ एशियन मर्दों में ज़्यादा दिलचस्पी लेती हैं। खुद उसकी अपनी दोस्त और पड़ोसन भी उसे हसन में दिलचस्पी लेती नज़र आती। सिर्फ एक यही बात उसे उसमें बुरी लगती थी, जबकि अपनी उस जलन को उसने कभी नोटिस नहीं किया था। वो लोग वॉक करते मेन रोड तक आए, फिर ईमान के बोलने पर ही थोड़ा वॉक करने का इरादा किया। वो लोग वॉक करते करते मेन रोड क्रॉस कर गए। वो दोनों बिल्कुल खामोश चल रहे थे। वो वॉक कम और खवारी ज़्यादा लग रही थी, लेकिन अंदर से दोनों ही बहुत खुश थे। एक दूसरे के साथ चलना उन्हें अच्छा लग रहा था। ईमान बात बेबात उस पर नज़र डाल रही थी। उसने तो इतने महीनों में कभी हसन के ज़ाहिरी हुसन पर गौर ही नहीं किया था। वो वाकई बहुत हैंडसम था। सही तो कहती थी उसकी पड़ोसन। वो एक गहरी सांस लेकर अपनी सोचें झटकने लगी। भला वो कब से हसन के मुतालिक सोचने लगी थी। उसके बरक्स हसन को आज का उस लिबास में चलना बुरा लग रहा था। वो इस बात को कई बार जहन से झटक चुका था कि वो कुछ भी पहने उसे फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन फ़र्क पड़ रहा था। कितनी अच्छी लगती थी वो शलवार कमीज़ में, लेकिन अपनी सोचों की लगामें थामे खामोशी से चलता रहा। हसन, तुम्हें किस तरह की लड़कियां पसंद थीं? ईमान के अचानक मुखातिब पर वो कुछ लम्हे को कुछ बोल नहीं सका। बोलता भी क्या कि उसकी पसंद ईमान जहांगीर जैसी लड़की ही होती, लेकिन ईमान जहांगीर नहीं होती। पढ़ाई के बाद जब लड़की पसंद करने का मौका मिला तो तुम्हारे भाई ने छीन लिया, कड़वे मुंह बनाते कहा।
जब ही पूछा कि थी थी पर ज़ोर दिया, लेकिन हसन उसकी बात यकसर नज़रअंदाज कर गया। तुमने सोचा होगा किसी गोरी पढ़ी लिखी खूबसूरत शरीफ घराने की लड़की से शादी करोगे और हो गई एक सावली कम पढ़ी लिखी और गुंडे की बहन से। वो कंधे उचकाते आम से लहजे में बोल रही थी। हसन ने कुछ हैरत से उसे देखा। वो जानता था लड़कियाँ ऐसी बातें कब करती हैं, यकीनन वो अपनी तारीफ़ सुनना चाहती थी। हसन ने मुस्कुराहट रोकी। हम्म। सर्द आह भरते सिर्फ़ इतना ही कहा, यह नहीं कहा कि बदकिस्मती से सावली लड़की की ही ख्वाहिश थी, जबकि उसकी हम्म ईमान को सरता पैर सुलगा की वो बिल्कुल संजीदगी से चलने लगी। तुम्हारे भी कुछ अरमान होंगे अपने हमसफ़र को लेकर, अब के हसन ने पूछा। हाँ बहुत अरमान थे मुझे, गोरे लड़के मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। फीके होते हैं मुझे सावले और रोबदार लड़के पसंद थे, डरपोक तो बिल्कुल भी नहीं, जो ज़रा सी धमकी पर या बंदूक पर डर जाए। वो सरासर हसन पर तंज कर रही थी, लेकिन हसन को बुरा नहीं लगा। वो हल्का सा मुस्कुराकर जेब में हाथ फंसा गया, जानता था जल रही थी। तुम यहीं खड़ी रहो, मैं कॉफ़ी लाता हूँ। सामान दुकान की, सामने दुकान की जानिब इशारा करते वो उसके फूले मुँह को देखकर मुस्कुराहट दबा गया। ईमान अक्सर उसकी बात को नज़रअंदाज किए हल्के हल्के कदम आगे बढ़ाने लगी। गोरी चाहिए थी हाँ। सर झटकते उसने पीछे मुड़कर देखा भी नहीं कि हसन उसके पीछे है या नहीं और गली क्रॉस कर गई। चंद कदम आगे बढ़ाए थे जब किसी ने कंधे पर हाथ रखा। लेकिन वो बुरी तरह चौंकी, ये लम्स हसन का नहीं था। हसन का छूना उसको महसूस ही नहीं होता था। लेकिन ये हाथ उसने पल में कंधे से झटका दिया। पीछे मुड़कर देखा तो माथे पर बल पड़े। उस दिन वाला एक हाथ में चाकू लिए खड़े मुस्कुराते हुए से देख रहा था। बहुत चलाक हो तुम। अंग्रेज़ी में छुरी की नोक अपने होंठ पर रखते कहा, अगले लम्हे ईमान को धक्का देते वो छुरी उसने ईमान की गर्दन पर रख दी और दूसरा हाथ उसकी दूसरी तरफ़ रखकर गुस्से से घूरा। लेकिन मुझे चालाक लड़कियाँ बिल्कुल नहीं पसंद। उसने जुमला मुकम्मल भी नहीं किया था जब ईमान ने अपना घुटना पूरी ताकत से उसकी टांगों के दरमियान मारा। वो चीखता पीछे हटा, वो ईमान को गुस्से से देखते आगे बढ़ता जब एक कदम दूर नीचे रखी खाली बेर को बोतल उठाकर उसने लड़के के सर पर मारी थी। ईमान को तलाश करते हसन गली में दाखिल हुआ, लेकिन अगले लम्हे हाथ से दोनों कप छोड़ते ईमान की तरफ़ भागा। ईमान! हसन के मुँह से चीख निकली, लेकिन उसके पुकारने में देर हो चुकी थी। वो कांच की बोतल उसके सर पर मार चुकी थी और वो लड़का लहरा कर नीचे गिरा, साथ उसके हाथ में मौजूद चाकू भी। हसन भागते हुए करीब आया, उस लड़के को देखा जिसके सर से खून निकल रहा था। पागल लड़की, ये क्या किया? दिमाग खराब है? ये तुम्हारा कराची नहीं है, न्यूयॉर्क है। यहाँ तुम्हारे भाई की गुंडागर्दी नहीं चलती, फांसी हो जाती है। वो परेशानी से नीचे बैठता अपना रुमाल उसके सर पर रखते खून रोकने की कोशिश करने लगा। जीन्स टी शर्ट में मलबूस खड़ी ईमान ने गुस्से से उसे घूरा।
पागल डॉक्टर, ये क्या कर रहे हो? उसे बाजू से पकड़कर उठाने की कोशिश करते देखकर वो गराई। तुमने जो जख्म दिया है उसकी मसीहाई कर रहा हूँ। दांत पीसते कहा। वो गुंडे भाई की उस गुंडी बहन से परेशान हो गया था। दो नंबर होने के साथ बहुत ही कोई बेगैरत भी हो। वो दांत पीसते बोली। हसन ने उसे घूरा। ये मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था और तुम इसकी मसीहाई कर रहे हो? शर्म नहीं आती? वो तुम्हारी बीबी के साथ ज़बरदस्ती कर रहा था। हसन के घूरने पर वो उसकी कमर पर मारती गुस्से से बोली। ये तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती कर रहा था? वो हैरत और गुस्से से पूछने लगा। हाँ, अब चलो, क्या इसके उठने का इंतज़ार कर रहे हो? उसको वापस खींचते वो झुंझलाई। हसन गुस्से से खड़ा हुआ और उसके बेहोश वजूद को लातों से मारने लगा। अब क्या हो गया? जब ही कहते हैं ज़्यादा तालीम लेने से दिमाग ख़राब हो जाता है। छोड़ो इसे यार। हसन को रोकने की कोशिश में उसका पारा मजीद बढ़ गया। छोड़ो हसन, मर जाएगा। ईमान ने वापस रोकने की कोशिश की। उसने पहली बार हसन का नाम सही से लिया था। वो चौंका। अगर छोड़ दूं तो बेगैरत और अगर मार दूं तो पागल। तुम्हारा अपना दिमाग ठीक है कि नहीं? और उसकी हिम्मत कैसे हुई तुम्हें छेड़ने की? आज तक ये हिम्मत तो मैंने भी नहीं की। वो वापस उसे लात मारता हुआ बोला। यहाँ मेरे भाई की गुंडागर्दी नहीं चलती। ये कराची नहीं न्यूयॉर्क है, सीधा फांसी होगी। वो दांत पीसते उसी का जुमला उसे लौटाने लगी। खुदा के लिए चलो, अगर कोई और आ गया या उसके साथी आ गए तो अपने साथ मेरा पत्ता भी साफ करवाओगे। वो हसन को खींचती गली से बाहर भागी। भागते भागते जब थक गए तो घुटनों पर हाथ रखे हाँफते हुए एक दूसरे को देखा और अगले पल फिजा में उनके कहके गूंज गए। तुम हो क्या चीज़? हसन हंसते हुए इस्तफसार करने लगा। तुम्हारी बीवी। वो भी कहती कहका लगा गई। तुम उसके बेहोश होने के बाद उसे मार रहे थे, अगर होश में होता तो वहीं से भाग जाते डरपोक। ईमान ने नफी में सर हिलाया। अब ऐसा भी नहीं है, हसन ने घूरा। रहने दो डॉक्टर साहब, उसके हाथ में चाकू था, डर जाना था तुमने। ईमान ने उसके सीने पर मुक्का मारा और कदम आगे बढ़ा दिए। ऐसा बिल्कुल नहीं है, संजीदगी से कहा। ऐसा ही है, तुम डरपोक हो जब ही मेरे शोहर हो। कैसे जैद भाई की धमकी पर शादी के लिए मान गए? वो समझ नहीं सका वो आम सी बात कर रही है या तंज। जब किसी अहम की जान ख़तरे में हो तो मैं वाकई डर जाता हूँ, लेकिन अगर डर जाने से उस अहम की जान को ख़तरा हो तो लड़ भी जाता हूँ। ईमान का बाजू थामते हुए उसकी आंखों में देखते जिता गया। ईमान सांस रोके उसे देखने लगी। मतलब कौन अहम? वो यकीन नहीं कर पा रही थी कि वो हसन के लिए अहम है। अभी उसने कहा था कि वो लड़ जाता उससे, और अब उसकी वजाहत भी दे चुका था कि अगर उसके डरने पर किसी अहम हस्ती को ख़तरा हो तो वो लड़ भी जाता है, लेकिन वो वाज़ेह इकरार सुनना चाहती थी।
मेरी अम्मी, तुम्हारे भाई ने अगर बंदूक सिर्फ मेरे माथे पर रखी होती तो शायद मैं अपना डर पीछे छोड़ देता, लेकिन तुम्हारा भाई बीच में मेरी अम्मी को ले आया। वो उसको वजाहत देते बाजू छोड़कर कलाई पकड़कर आगे बढ़ गया। ईमान उसके हाथ में अपना हाथ देखते खामोशी से चलने लगी। उसने सिर्फ आधी बात की वजाहत दी थी, आधी बात तो बाकी थी। हसन ने कैब बुक करवाई। कुछ मिनट के इंतज़ार के बाद कैब उनके सामने रुकी और वो उसमें सवार हो गए।